सलाम, नमस्ते, हेलो, केम छो, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार wifistudy Live पे। तो दोस्तों सुबह हो चुकी है और आपके लिए ताज़ा तरीन खबरें लेकर के आ चुके हैं piyush sir. तो फटाफट से जुड़ जाइए और सेशन को एक बार शेयर कर दीजिए। मैं भी शेयर कर देता हूं यार। तो चलिए दोनों लोग मिल करके क्या करते हैं, शेयर करते हैं। क्या बात है। तो चलिए दोस्तों अपने सभी दोस्तों को बता दीजिए कि भाई ये क्लास स्टार्ट हो चुकी है और कम से कम दो से तीन दोस्तों को रोज जोड़िए। जिनकी श्रद्धा कम है वो एक दोस्त को जोड़ें कम से कम, जिनकी श्रद्धा ज़्यादा है वो ग्रुप में ही डाल दें पूरा का पूरा। कभी भी कहीं भी डिस्कस हो, जीए कहाँ से पढ़ना है, current affairs कहाँ से पढ़ना है, तो बस आपके जुबान पे बस piyush sir का नाम होना चाहिए। फटाफट इसको प्रमोट करिए और इस चैनल को आगे बढ़ाने में मदद करिए हमारी, ठीक है, क्लियर है। चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार मेरे दोस्त, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। चलिए दोस्तों हो गया शेयर। अब दोस्तों जो है क्लास शुरू करते हैं। तो पेपर पेन लेके बैठ जाइए दोस्तों, क्योंकि नोट कमाना है तो नोट करना होगा, सीखना बंद तो जीतना बंद, और there is no earning without learning. चलिए दोस्तों शुरू करते हैं अपने daily current affair क्लास को, जिसमें दोस्तों सबसे तेज, सबसे पहले, सबसे ज्यादा current affairs हम लोग कवर करते हैं रोज दोस्तों। ओके, क्लियर है। वीकली current affair की क्लास दोस्तों जो मंडे टू सैटरडे साढ़े छह बजे होती है daily current affair, और संडे को होती है वीकली current affair, ठीक है दोस्तों। आज शाम को सात बजे से एक नई नई क्लास स्टार्ट हो रही है जो है, जिसमें हम लोग दोस्तों जो है सिक्स मंथ current affair में मई कवर करेंगे दोस्तों, ठीक है दोस्तों। सिक्स मंथ current affair में बेस्ट टू हंड्रेड क्लास जो है अपनी जो है, जो wifistudy Live state exam पे चलती है नौ बजे, वो तो चलेगी ही, वहां अप्रैल कवर करेंगे, यहाँ पे मई कवर करेंगे, क्योंकि एक घंटे में हो नहीं पा रहा है, तो अप्रैल मई दोनों लेकर के चलना होगा, ठीक है। बात समझ में आ रही है। अच्छा, अब एक दिक्कत ये आ गई कि सात बजे से आज मेरा भी शो शुरू हो रहा है और आज सात बजे से धांसू सर भी लॉन्च हो रहे हैं। तो भैया उपस्थिति बनाए रखिएगा, अपना सम्मानजनक स्कोर दिखाते रहिएगा, वरना यार धांसू सर के आगे ऐसा ना हो कि यार लोग कहे कि यार piyush sir के जो है कि व्यूज ही नहीं है, वो बच्चे ही नहीं है। तो दोस्तों जो है आप लोग शाम को आज सात बजे लॉन्चिंग में आ जाइएगा, है ना, दोनों लोग का है। तो भैया अगर उनके पे लोग रहेंगे, अपने पे भी रहने चाहिए, ठीक है, क्लियर है, है कि नहीं? तो अपने पे जो है सब लोग को आ जाना है शाम को सात बजे, ठीक है, ताबड़तोड़ तरीके से। बेस्ट टू हंड्रेड current affair की class six month current affair की, जिसमें अप्रैल हम लोग कवर कर रहे हैं दोस्तों। ये क्लास जो है आपकी रात को नौ बजे होती ही है, लेकिन ये class wifistudy live state exam channel पर होती है। किस पर होती है? State live. एक बार सब लोग यस सर बोल दीजिए कि हाँ सर शाम को सात बजे हम उपस्थित रहेंगे। एक बार जो भैया तुम लोग जो है मेरी बात सुन ली हो तो ये बात तो बता दो दोस्तों। यहाँ पे लिखे हैं जो है, जिन लोग को मेरे वो वाला वीडियो नहीं मिला है व्हाट्सएप पे, वो लोग मुझे व्हाट्सएप भी कर देंगे, है ना। सब लोगों को मैंने कहा था व्हाट्सएप स्टेटस लगाने को, है ना। और कई लोगों ने इंस्टाग्राम की स्टोरी लगाई है, जैसे सोनल ने लगाया है, जो है बहुत सारे बच्चों ने लगाया है, एक आयुष बच्चे ने भी लगाया है, एक हरी जी ने लगाया है, बहुत सारे लोगों ने लगाया है। कुछ ने व्हाट्सएप स्टेटस, कुछ ने इंस्टाग्राम रील लगाई है, तो टैग भी किया है। तो भैया ऐसे ही आप लोग को आ, अपने piyush sir को प्रचारित करना है सिलेक्शन कि भाई यहाँ से हुआ है बच्चों का सिलेक्शन, और इसका ये जीता जागता प्रमाण है कि दूसरे प्लेटफॉर्म पे भी बच्चे जो है आपका नाम ले रहे हैं। तो वो वीडियो जो है जो एसबीआई टॉपर का है वो आप लोग लगाइएगा जरूर, ठीक है। मैंने आप लोग को टेलीग्राम पे भी दे दिया, GA by Piyush sir Telegram पे भी आप लोग को दे दिया है, ठीक है, ओके। दोस्तों अपनी एक जैसे ईपीएफओ की तैयारी कर रहे हैं आप, या ssc cgl की, या यूपी ट्रिपल एससी वीडियो की, या किसी भी एग्जाम की जिसमें जीएस, जीके और Current Affairs आने वाले हैं, तो इन तीनों का कॉम्बिनेशन क्लास मैंने शुरू किया है। जैसा कि पेपर आता है, जैसा कि एक पेपर आता है दोस्तों, वैसा जो है मैंने शुरू किया है। तो ये जो है क्लास दोस्तों जो है मैंने जो है चार बजे शुरू की है स्टेट एग्जाम चैनल पे, ठीक है। क्लियर है, बात समझ में आ रही है? बहुत बढ़िया, शानदार। दोस्तों स्पेशल अनाउंसमेंट, कल से एक बहुत खतरनाक बैच आ रहा है पच्चीस तारीख से। भाई साहब एकदम फाउंडेशन बैच है, जिसको भी ज्योग्राफी पढ़नी है, साइंस पढ़ना है, फिजिक्स पढ़ना है, हिस्ट्री पढ़ना है, इकोनॉमिक्स पढ़ना है दोस्तों, एकदम बेसिक से छह टीचर आपको एक टीचर की कॉस्टिंग पे पूरा जबरदस्त पढ़ा रहे हैं दोस्तों। ज्योग्राफी साइंस रोहित सर पढ़ा रहे हैं, हिस्ट्री पॉलिटी संदीप सर पढ़ा रहे हैं, करंट अफेयर इकोनॉमिक्स जो है मैं पढ़ा रहा हूं दोस्तों ताबड़तोड़ तरीके से। Maths Akash sir, reasoning Hitesh sir और संजीव सर इंग्लिश पढ़ा रहे हैं। ये बैच कल से लॉन्च हो रहा है, तो आप लोग अभी ही इनरोल कर लीजिए। मात्र साढ़े पाँच सौ रुपये का बैच है दोस्तों। एक टीचर का बैच लेने जाओगे तो आपको साढ़े पाँच सौ का मिलेगा, क्योंकि ढाई सौ घंटे से ज़्यादा एक एक टीचर चालीस चालीस पचास पचास घंटे क्लास लेने वाला है। तो दोस्तों साढ़े पाँच सौ रुपये जो है यहाँ पे देखा जाए, डब्ल्यू एस लाइव करके जो है दोस्तों कोड यूज करेंगे तो आपको डिस्काउंट भी मिलेगा। क्या मिलेगा मेरे भाई? डिस्काउंट भी मिलेगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे अगर देखा जाए तो व्हाट्सएप पे भी आपको कोई डाउट है तो आप यहाँ पे कॉल कर सकते हैं, ठीक है।
सारी चीजें आपको डाउट सपोर्ट मिलेगा, पीडीएफ मिलेंगी, एक साल की वैलिडिटी है, यानी एग्जाम खत्म होने के बाद भी आपको कोई सब्जेक्ट पूरा आराम से पढ़िए, पूरा एक साल में कंप्लीट करके अपना जो है कोर्स का पैसा वसूल कीजिए। तो दोस्तों जो है यहाँ इतना बढ़िया बैच है, हिंदी में सुल्तान सर्च करिएगा या तो अनअकैडमी ऐप डॉट कॉम पे, अनअकैडमी ऐप पे, अनअकैडमी डॉट कॉम पे, वैसे लाइव चैट में यहाँ पे दिया हुआ है और जो है दोस्तों जो है यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है। ओके, क्लियर है? चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार। दोस्तों मुख्यमंत्री तीर्थ दर्शन योजना के तहत तीर्थ यात्रा के लिए सरकार द्वारा वित्त पोषित हवाई यात्रा प्रदान करने वाला पहला राज्य कौन सा बन गया है दोस्तों? Who has become the first state to provide government funded air travel for pilgrimage under the Mukhyamantri Tirth Darshan Yojana. तो इसके तहत दोस्तों जो है पहला राज्य जिसने दोस्तों आ, हवाई यात्रा शुरू करी है तीर्थ यात्रा के लिए, ये देखिए प्लेन में जो है शिवराज सिंह चौहान जो है बुजुर्गों का, अभी तक तीर्थ यात्रा के लिए दोस्तों हम लोग ये देखते थे कि ट्रेन की यात्राएं देती थी, यहाँ पहली बार दोस्तों हवाई यात्रा जो है दी जा रही है किसी राज्य सरकार के द्वारा। और आपने अभी तक तो समझ गए होंगे ये फेस देख करके कि कौन है वो आदमी, रसोड़े में कौन था। तो दोस्तों ये बात आप समझ गए होंगे कि ये जो है दोस्तों मध्य प्रदेश के शिवराज मामा हैं, शिवराज सिंह चौहान जो यहाँ के मुख्यमंत्री हैं एमपी के, मध्य प्रदेश के, और एमपी के राज्यपाल भी दोस्तों एमपी ही हैं। कैसे? तो दोस्तों जो है एमपी के मंगू भाई पटेल हैं, तो मंगू पटेल एमपी तो हुए। तो दोस्तों जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बहुत बढ़िया, मध्य प्रदेश में देखिए अभी सीखो कमाओ योजना भी आई थी, बहुत बढ़िया। तो 32 वरिष्ठ नागरिकों के जत्थे को दोस्तों भोपाल से यूपी के प्रयागराज जाने के लिए हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। सात सौ बयासी विशेष ट्रेनों में सात लाख बयासी बुजुर्गों ने दोस्तों अभी तक इस योजना में तीर्थ यात्रा की है। अब इस तीर्थ यात्रा योजना के तहत दोस्तों जो है हवाई यात्रा भी जो है शुरू की जा रही है। क्या बात है, बहुत बढ़िया, शानदार। मध्य प्रदेश की कैपिटल भोपाल है, जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल वाला पहला शहर चुना गया दोस्तों, और जहां पे दोस्तों साइंस फेस्टिवल भी हुआ था, ठीक है। अभी जी ट्वेंटी की मीटिंग भी हुई थी, खेलो इंडिया यूथ गेम हुआ था जिसका sponsor State Bank of India था दोस्तों, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। इंदौर में दोस्तों प्रवासी भारतीय दिवस का आयोजन किया गया था इस बार। अच्छा दोस्तों इस बार योगा डे कहाँ होने वाला है? पिछली बार तो मैसूर में होने वाला था, बहुत चर्चा थी, अब बच्चे इससे याद आया है, अब आप लोग को आंसर करना है। दोस्तों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किस देश में वर्ल्ड हेल्थ असेंबली के सेवेंटी सिक्स्थ सेशन को दोस्तों संबोधित किया? तो दोस्तों मोदी जी एक बार निकलते हैं तो कई देशों की यात्रा को जो है दोस्तों जो है निपटा देते हैं, है ना। तो दोस्तों जी सेवन में गए, जी सेवन में दोस्तों जापान गए। जापान जाने के बाद भाई साहब पापुआ न्यू गिनी पहुंच गए। वहां पे प्रोटोकॉल तोड़ के वहां के मारापे जी ने इनका पैर वैर छुआ, रात को गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। भाई साहब वहीं पे पापुआ न्यू गिनी में न्यूजीलैंड के पीएम आ गए। भाई साहब न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री का नाम बताइए फटाफट, जापान के प्रधानमंत्री का नाम बताइए और पापुआ न्यू गिनी के प्रधानमंत्री का नाम बताइए। उसके बाद भाई साहब ऑस्ट्रेलिया पहुंच गए, ऑस्ट्रेलिया सिडनी पहुंच गए भाई साहब। उसके बाद ऑस्ट्रेलिया में उनको पीएम, उन्होंने जो है कि एंथोनी अल्बनीस जो वहाँ के पीएम थे वो जो है कि समारोह का देख रहे थे, जो इंडियन लोगों ने समारोह वहाँ आयोजन किया था, कह रहे थे कि हमने आज तक किसी का ऐसा जो है स्वागत नहीं देखा। जो है किसी का उन्होंने नाम लिया हिंगिस मिंगिस किसी का पुराने लीडर का कि उनका ऐसा स्वागत देखे थे, लेकिन जो है मोदी जी का जो स्वागत हुआ है वो उनका भी नहीं हुआ था कभी। और उन्होंने मोदी जी को बॉस कह दिया कि PM Modi is the boss, मतलब जनता में लोकप्रियता के आधार पर। तो भाई साहब अब देखिए यहाँ पे वर्ल्ड हेल्थ असेंबली की बात हो रही है, तो वर्ल्ड हेल्थ असेंबली तो दोस्तों वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड होगा, और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन 7 अप्रैल को आई थी और 7 अप्रैल को दोस्तों 1948 में आई थी, इसीलिए 7 अप्रैल को दोस्तों वर्ल्ड हेल्थ डे मनाते हैं, विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाते हैं। टेड्रोस अधनॉम इसके हेड है दोस्तों, जो इथियोपिया से आते हैं। इथियोपिया की कैपिटल अदीस अबाबा है, बिर करेंसी है। तो दोस्तों यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, स्विट्जरलैंड, क्योंकि दोस्तों जेनेवा जो है वो स्विट्जरलैंड में है, क्योंकि दोस्तों डब्ल्यू एच ओ का जो हेडक्वार्टर है वो दोस्तों स्विट्जरलैंड में है, जेनेवा में है, और दोस्तों जो है वहीं पर ये चीजें हुई हैं। ठीक है, क्लियर है। स्विट्जरलैंड के ब्रांड एम्बेसडर नीरज चोपड़ा बने हैं, वर्ल्ड के नंबर 1 जेवलिन थ्रोअर बन गए हैं वो डायमंड लीग में जीतने के बाद दोस्तों। तो ताबड़तोड़ तरीके से नीरज चोपड़ा भी कर रहे हैं परफॉर्मेंस, और उन्होंने अपने जेवलिन को दे दिया है दोस्तों इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी को। बात समझ में आ रही है, क्लियर? चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। तो दोस्तों भारत ने ग्लोबल साउथ के कई देशों सहित 100 से अधिक देशों को कोविड 19 वैक्सीन की लगभग 300 मिलियन खुराक भेजी है। तो दोस्तों भारत इसीलिए विश्व गुरु के रूप में भी आया कि जब दुनिया को वैक्सीन की जरूरत थी तो दुनिया मर रही थी, तो भारत ने दोस्तों न ही वैक्सीन बनाई, अपने लोगों को लगाया आत्मनिर्भर भारत में, और दोस्तों जो है दुनिया को भी भेजा। जब भारत आत्मनिर्भर बनता है किसी क्षेत्र में तो वो दुनिया की मदद करता है। बात समझ में आ रही है? ठीक है। सीएसके जो है 10वीं बार जो है फाइनल में पहुंच गई, वेरी गुड। जो दोस्तों सीएसके जो है कि ऊपर 4 स्टार बना हुआ है, 4 स्टार बना हुआ है क्योंकि 4 बार फाइनल जीती है। सीएसके के उसमें कपड़े पे यहाँ पे बना हुआ है। इससे ज्यादा स्टार किसका बना हुआ है?
तो दोस्तों जो है याद रखिएगा, ओके क्लियर है। चलिए बहुत बहुत बढ़िया दोस्तों, जो इसकी थीम है वो वन अर्थ वन हेल्थ है, ठीक है। इस बार जो हेल्थ डे मनाया गया था सेवन अप्रैल को, उसकी थीम थी हेल्थ फॉर ऑल। क्या है? हेल्थ फॉर ऑल, ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है। चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों पीएम मोदी जी ने जो है उड़ीसा में जो है बहुत सारे रेलवे प्रोजेक्ट्स को हरी झंडी दिखाई। यहाँ से पुरी से दोस्तों जो है हावड़ा तक की एक वंदे भारत ट्रेन को भी हरी झंडी दिखाई थी उन्होंने। इंटरनेशनल म्यूजियम एक्सपो का उद्घाटन प्रगति मैदान दिल्ली में किया, जहां पे दोस्तों युगे युगीन 5000 पुरानी सभ्यताओं के लिए एक म्यूजियम बनाने का संकल्प लिया उन्होंने सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट में, ठीक है, क्लियर है। दो साल में एक बार होने वाले all India primary teacher federation की मीटिंग को भी उन्होंने गांधीनगर में एड्रेस किया था दोस्तों। तो ये सब मोदी जी ने इधर रिसेंट में किया है, ओके। अभी गुवाहाटी एम्स, गुवाहाटी को भी दोस्तों उन्होंने राष्ट्र को समर्पित किया था 26वें एम्स को, और वहां दो दो गिनीज बुक का वर्ल्ड रिकॉर्ड बने थे। क्या वर्ल्ड रिकॉर्ड बने थे ये आप लोग बताइए, मैं तो रोज बताता हूं, थक गया हूं। तो दोस्तों उपभोक्ता मामलों, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय द्वारा भारत वार्षिक आईएसओ कोपोलको प्लेनरी के कौन से एडिशन की मेजबानी करेगा? India will host which edition of the annual ISO Copolco Plenary by the Ministry of Consumer Affairs, Food and Public Distribution? दोस्तों ये जो है ये मीटिंग ये जो है किसके पास है मंत्रालय? मेरे हिसाब से ये मंत्रालय जो है वो रामविलास पासवान जी के पास था। रामविलास पासवान जी के डेथ के बाद से ये जो है दोस्तों मंत्रालय जो है पीयूष गोयल जी के पास है, इफ आई एम राइट, ठीक है। वैसे जो है दोस्तों बहुत सारे मंत्रालयों में छेड़छाड़ की गई है, जैसे मुख्तार अब्बास नकवी अल्पसंख्यक मंत्री हुआ करते थे, वो स्मृति ईरानी बन गई। आरसीपी सिंह स्टील मंत्री हुआ करते थे, वो दोस्तों जो है आ, बन गए। मुख्तार अब्बास नकवी माइनॉरिटी अफेयर हुआ करते थे, वो स्मृति ईरानी बन गई। स्टील मंत्री आरसीपी सिंह हुआ करते थे, वो ज्योतिरादित्य सिंधिया बन गए। अपने अपने मंत्रालय उनके पास हैं ही पहले से। उसके बाद दोस्तों जो है किरण रिजिजू कानून मंत्री होते थे, वो अर्जुन राम मेघवाल बन गए। और दोस्तों हमारे देश के किरण रिजिजू अब नए अर्थ साइंस मिनिस्टर बन गए हैं। अर्थ साइंस मिनिस्ट्री जो है वो पहले जितेंद्र सिंह जी के पास थी। तो बहुत सारे वैसे मंत्रालयों में चेंज हुआ है। इसी के अंतर्गत दोस्तों वो आता है राशन वाला काम। राशन वाला काम दोस्तों, जैसे मेरा राशन खाता, वन नेशन वन राशन, ये वाली सारी योजनाएं इसी मंत्रालय के तहत आती है दोस्तों, ठीक है, क्लियर है। तो दोस्तों जो है इसने जो है चौवालीसवें एडिशन की मेजबानी करी है, चौवालीसवें एडिशन की दोस्तों जो है मेजबानी करी है, ठीक है। देखिए यहाँ पे यहाँ लिखा भी हुआ है कि देखिए पीयूष गोयल इसका उद्घाटन क्यों करेंगे भाई, ये तो वाणिज्य मंत्री हैं, कॉमर्स मंत्री हैं, ये तो इंडस्ट्री मिनिस्टर हैं पीयूष गोयल, ये तो टेक्सटाइल मिनिस्टर हैं, लेकिन दोस्तों ये ये वाले मिनिस्टर भी हैं, याद रखिएगा, ये मुंबई से आते हैं, इसीलिए ये करेंगे, ठीक है। बात समझ में आ रही है? तो दोस्तों इस प्रोग्राम को जो है बीआईएस ने दोस्तों जो है ऑर्गेनाइज किया है, bureau of Indian standard. BIS hallmark वाले शुद्ध सोने के ज्वेलरी को दोस्तों कब से मैंडेटरी किया गया कि इस डेट के बाद से बिना हॉलमार्क वाले जो है गोल्ड ज्वेलरी नहीं बिकेगी, और वो उसमें हॉलमार्क की आईडी लगती है, वो छह डिजिट की होती है। बात समझ में आ रही है? और वो जो है होना मैंडेटरी है हर सोने के आभूषण पर, ठीक है। तो सारे स्टैंडर्ड के नियमों का पालन दोस्तों भारत की कंपनियों से बीआईएस ही कराती है, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड। दोस्तों एक जो है ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड है बीआईएस, एक आपका बेसल स्विट्जरलैंड में भी है BIS, bank for international settlement, जिसने आरबीआई के साथ मिलकर के जी ट्वेंटी टेक स्प्रिंट की शुरुआत करी है दोस्तों, आरबीआई के साथ मिलकर के जी ट्वेंटी टेक स्प्रिंट की। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट मुझे याद आ गया है जो मैं आपको बता रहा हूं। उसी के सेक्रेटरिएट में बेसल में बेसल कमेटी की मीटिंग होती है, जिसमें तिरसठ गवर्नर्स जाते हैं अलग अलग देशों के और बैंकों को डूबने से बचाने के लिए नियम बनाते हैं। Basel one accord, Basel two accord, Basel three norms, ये सब दोस्तों उसी उसी जगह बना हुआ है। क्लियर है, बात समझ में आ रही है? तो दोस्तों मैंने डेट पूछा है और डेट किसी ने बताया कि नहीं बताया? मैंने अभी बेस्ट 200 में शाम को पढ़ाया है, मैंने एक दो दिन पहले ही जो है पढ़ाया है, तो 31 मार्च तक जो है वो लास्ट डेट थी। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। दोस्तों देखिए बीआईएस तो हमारे देश में देखता है और आईएसओ जो है दोस्तों वो जो है इंटरनेशनल देखता है, ठीक है। आईएसओ का हेडक्वार्टर कहाँ है? जेनेवा स्विट्जरलैंड में है, ये भी याद रखिएगा। अब दोस्तों ये कोपो लोको पता नहीं क्या लिखा हुआ है, इसका जो है फुल फॉर्म देखिए, कमिटी ऑन कंज्यूमर पॉलिसी, ठीक है, कमिटी ऑन कंज्यूमर पॉलिसी, ठीक है, ओके। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त, ओके, चलो बहुत बढ़िया। तो स्टैंडर्ड का पालन ये लोग करवाते हैं। दोस्तों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को फिजी और पापा पापुआ न्यू गिनी के द्वारा सर्वोच्च सम्मान से सम्मानित किया गया है। पापुआ न्यू गिनी की राजधानी क्या है दोस्तों? पापुआ न्यू गिनी के में तो एक से एक भाई सर्वोच्च सम्मान, अपना नागरिक सम्मान इन्होंने दे दिया। पापुआ न्यू गिनी के मारापे जी ने दोस्तों जो है पैर छू के इनका स्वागत किया। पैर छू के, बराबर के आदमी का पैर छूना, भाई बराबर के आदमी से हाथ मिलाते हैं। और अगर जो है बहुत खुश हुए, बहुत मित्रता दिखानी है तो मोदी जी गले मिल लेते हैं। लेकिन भाई साहब पैर छूने वाला कार्यक्रम तो है ये पहली बार हुआ।
यहाँ तक कि ये बात अलग है कि भारत पहले जो है उस मुद्रा में रहता था, लेकिन जब से मोदी जी प्रधानमंत्री बने तो उन्होंने एक बात कही थी अपने विदेश नीति में, बहुत सारे देश भारत को ग्रांट्स देते थे, भारत को गरीब देश जान के, यूके आता था ग्रांट देता था, बहुत सारे देश देते थे, जापान देता था, अमेरिका देता था, वो कहता था। फिर भारत मोदी जी आए, मोदी जी कहे ऐसा हम किसी से नजर झुका के नहीं मिलेंगे ग्रांट के लिए, हम जिससे भी मिलेंगे नजर से नजर मिला के बात करेंगे और बराबरी की बात होगी। ग्रांट का नुकसान हुआ, भारत को ग्रांट मिलना बंद हुआ, तो भारत ने कहा हमें ग्रांट नहीं चाहिए, हम तुम्हारे तुमको पीछे कर चुके हैं, हम तुमसे बड़ी इकोनॉमी बन चुके हैं, पांचवी बड़ी इकोनॉमी बन चुके हैं, हमें ग्रांट नहीं चाहिए तुमसे। दोस्तों फिजी की भी बात यहाँ पे हो रही है, तो फिजी की कैपिटल सुवा है दोस्तों, है ना। और दोस्तों जो है यहाँ पे याद रखिएगा कि पापुआ न्यू गिनी की जो है वो पोर्ट मोरे मोरेस्बी है, ठीक है, बात समझ में आ रही है दोस्तों। फिजी में ही इस बार वर्ल्ड हिंदी समिट हुआ था, ये भी आप लोग को याद रखने की जरूरत है। फिजी में वर्ल्ड हिंदी सम्मेलन हुआ था और यहाँ पे दोस्तों फिजी में भी मुझे मेरे हिसाब से जो याद आ रहा है कि शायद सरदार पटेल की मूर्ति लगाई गई थी, सरदार पटेल की मूर्ति लगाई गई थी, ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद से जब, जबरदस्त, ठीक है। तो रात में गार्ड ऑफ ऑनर मिला इनको, जबकि आज तक कभी किसी को सूर्यास्त के बाद स्वागत नहीं की पापुआ न्यू गिनी, लेकिन ये रात में पहुंचे और इनका स्वागत भी किया गया, ठीक है, बात समझ में आ रही है। चलिए बहुत बढ़िया। तो दोस्तों इनको जो सम्मान दिया है वो फिजी के प्राइम मिनिस्टर ने दिया है दोस्तों, companion of the order of Fiji दिया गया है दोस्तों। ये सम्मान दोस्तों सितवेनी राबुका के द्वारा दिया गया है। दोस्तों यहाँ पे ये बात याद रखने की जरूरत है कि किस कौन सा सम्मान मिला, फिजी का सम्मान मिला है। मिला कहाँ है? पापुआ न्यू गिनी में मिला है। पापुआ न्यू गिनी में न्यूजीलैंड के भी प्राइम मिनिस्टर आ गए थे मोदी जी से मिलने के लिए। सोचो किसी देश की यात्रा पे कोई प्रधानमंत्री गया है, दूसरे देश का प्राइम मिनिस्टर आ जाए वहां पे उनसे स्पेशली मिलने के लिए। अभी जी सेवन समिट में जापान में गए थे मोदी जी, वहां पे भाई साहब जो बाइडेन जो है ऑटोग्राफ लेने के लिए आ गए। वो बोले अगले महीने आपका जो इंटरव्यू जो और जो आपके यहाँ डिनर का आयोजन किया है अमेरिका में आपके लिए, ऐसे ऐसे फोन आ रहे हैं, मैं परेशान हो गया हूँ, सब लोग कह रहे हैं हमको मोदी जी के साथ डिनर करना है। और फिर हंसने लगे मोदी जी। तो जो बाइडेन ने कहा मैं मजाक नहीं कर रहा हूं, मैं सच में परेशान हो गया हूं उन फोनों से जो मैं जानता भी नहीं हूं, मेल्स आ रहे हैं, फोन आ रहे हैं।
तो दोस्तों याद रखिएगा, ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है? वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। भाई एंथोनी अल्बनीस का आप डालिएगा, PM Modi is the boss लिखिएगा यूट्यूब पे, आपको वीडियो आएगा जिसमें बोल रहे हैं एंथोनी अल्बनीस पूरे हजारों के हुजूम के सामने कि PM Modi is the boss, stage पे खड़े होके, और जनता वो चिल्ला रही है। जब वो एंथोनी अल्बनीस बोल रहे हैं PM Modi is the boss, और जनता वो चिल्ला रही है कि मत पूछो। दोस्तों फिजी की कैपिटल सुवा है और फिजियन डॉलर जो है यहाँ की करेंसी है। प्राइम मिनिस्टर है सीतीवेनी राबुका। वर्ल्ड हिंदी सम्मेलन यहाँ पे हुआ था, इसलिए भी दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और वर्ल्ड हिंदी डे मनाया जाता है दोस्तों 10 जनवरी को, ठीक है, बात समझ में आ रही है, क्लियर है दोस्तों। इसके बाद जो है पापुआ न्यू गिनी की बात करें, जहां पे ये पहुंचे थे, तो कैपिटल है पोर्ट मोरेस्बी, कीना यहाँ की करेंसी है। अब प्राइम मिनिस्टर है जेम्स मरापे। इस नाम को जरूर याद रखिएगा, इन्होंने पैर छुआ था, इसलिए भी आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है कि भाई एग्जामिनर चेक क्या करता है, आपका ऑब्जर्वेशन। आपने ये सुना कि भाई पापुआ न्यू गिनी का प्राइम मिनिस्टर जो है आ, ने पैर छुआ, लेकिन उसका नाम क्या है। मैंने आ, मैं रात को अनअकैडमी ऐप पे इस, इसी सारे करंट अफेयर का रात में टेस्ट लेता हूँ, पोल करता हूँ। जैसे 40 करंट अफेयर मैंने सुबह पढ़ाया, 30-40 करंट अफेयर, तो उसमें से 10 करंट अफेयर मैं निकाल के उसका टेस्ट लेता हूँ, जो इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स होते हैं। रात को 10:30 बजे फ्री क्लास होती है वो पोल पे, बड़ा मजा आता है। तो उसमें जैसे मैंने कुछ ट्रू फॉल्स भी खेलता हूँ, तो अब मैंने बोला कि एम्बापे ने पैर छुआ, तो सबने जो है ट्रू कर दिया। अब जब एम्बापे तो फ्रांस का खिलाड़ी था जो गोल्डन बूट अवार्ड ले गया फीफा वर्ल्ड कप में, अ, देखो और नाम था उसका मरापे। बहुत मजा आता है ऐसे पोल में, बहुत मजा आता है। आप जो जो वो सोचोगे भाई साहब उसका उल्टा होगा। ट्रू फॉल्स में मैं आपके दिमाग के साथ खेलता हूं। हाँ, सौरभ झा कह रहे हैं कि सर हमारे देश की आबादी 145 करोड़ है, 142.86 करोड़ है। 142.86 करोड़ के साथ हम दुनिया में सबसे ज्यादा आबादी वाले हो गए हैं, ये यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड ने कहा है। और 142.5 करोड़ के साथ दोस्तों जो है चाइना सेकंड नंबर पे चला गया आबादी में, ठीक है। हाँ, तो ये आबादी का ही वो होता है, आबादी का भी होता है। दूसरा बात कि हम लोग जब छोटे देशों को मदद करते हैं, जैसे छोटे देश को कोई आपदा आ गई, गेहूं चावल शिप से भिजवा दिए मिशन सागर के तहत, है ना।
मिशन सागर का फुल फॉर्म बताओ, उसको पैसा भिजवा दिए। Security and growth for all in the region, ये 2015 में मिशन सागर मोदी जी ने ही शुरू किया था और अपने जितने आइलैंड नेशंस हैं, पड़ोसी देश हैं, जितने भी अफ्रीकन देश हैं और जितने भी अपने साउथ इंडियन जो, जो है हिंद महासागर के पास जितने देश हैं, सबको मदद भेजते हैं समुद्र के रास्ते से मिशन सागर के तहत, ठीक है। तो मदद भेजते हैं। तो दोस्तों इन्होंने वहां जाके ये कहा भी कि friend in need is friend indeed, तो जो आपके मुसीबत में खड़ा है वही आपका असली दोस्त है। और मोदी जी हमेशा सबके मुसीबत में खड़े रहते हैं, दुश्मन के भी। तुर्की दोस्तों कश्मीर पे दोस्तों भारत का विरोध करता है। तुर्की में दोस्तों उन्होंने ऑपरेशन दोस्त चलाया जब भूकंप आया, एनडीआरएफ के लोगों को लोगों ने भगवान का दूत कहा। दोस्तों अभी म्यांमार, म्यांमार जो है वहां पे ऑपरेशन जो है साइक्लोन मोचा आया, जिसका नाम यमन ने दिया था, वहां ऑपरेशन करुणा चलाया। सूडान में ऑपरेशन कावेरी चलाया, अफगानिस्तान में दोस्तों ऑपरेशन देवी शक्ति चलाया और यूक्रेन में ऑपरेशन गंगा चलाया दोस्तों, ठीक है। क्लियर है, बात समझ में आ रही है? ओके दोस्तों है फिजी की बात हो गई, सारी बातें हो गई। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। पापुआ न्यू गिनी ने दोस्तों प्रशांत द्वीप राष्ट्र की एकता के लिए अपने प्रयासों के लिए पीएम मोदी के अपने सर्वोच्च सम्मान grand companion of the order of Logohu से सम्मानित किया। यानी यहाँ पे एक चीज बहुत अच्छी हमें देखने को मिल रही है, क्या ये बात सच है कि नहीं तुम लोग बताना, कि फिजी ने भी अपना सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिया और पापुआ न्यू गिनी ने भी अपना सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिया। यानी दो दो देशों का हाईएस्ट जो सिविलियन जो सम्मान है वो मोदी जी को मिला है। क्या ये मैं सही पढ़ रहा हूं, बताइए दोस्तों। तिरुवनंतपुरम में बीएमएस की केरल इकाई द्वारा आयोजित महिला मजदूर सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया? आरजे वासु कह रहे हैं सर ऐसी कोई मित्रता नहीं जिसमें स्वार्थ न हो। देखो वो तो भाई बहन के प्यार में भी स्वार्थ होता है, दोस्त के भी प्यार में स्वार्थ होता है, पति पत्नी के भी प्यार में स्वार्थ होता है, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड में भी स्वार्थ होता है। गिव एंड टेक, केवल एक प्यार है जिसमें खाली गिव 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 है, टेक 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 नहीं है, वो है माँ बाप का प्यार। वो है केवल give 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 give. इसीलिए उसकी कदर नहीं करते बच्चे, क्योंकि उसमें वो कुछ आपसे मांगते ही नहीं है, उनकी कोई आपसे जो है कि एक्सपेक्टेशन नहीं, वो केवल आपको दे रहे। तो जब देखो आप कदर कब करते हो, जैसे कि आपकी गर्लफ्रेंड नाराज हो गई कि आपने उसको चार बार फोन किया अब उसने आपको चार बार फ़ोन किया और आपने नहीं उठाया, तो अब वो जो है वो भी चालीस बार अब आप, आप कॉल करोगे तो वो नहीं उठाएगी। तो वो गिव एंड टेक वाला रिलेशन है, वहाँ पे कोई प्यार व्यार नहीं है। जहाँ पे अगर वो आपको दुखी कर रही है कि आपका फ़ोन नहीं उठा के, या आपके साथ बदला लेकर के, या आप उसके साथ ले रहे हैं बदला, तो फिर वो प्यार नहीं, वो गिव एंड टेक रिलेशन ही है। जैसे आ, जैसे मान लो कि भाई बहन है, बहन की शादी हो गई, अब भाई बहन भाई को जो है फ़ोन कर रहा है, वो फ़ोन नहीं उठा रहा है, फिर भाई बहन को कर रहा है, फ़ोन नहीं उठा रहा है, फिर वो फिर बातचीत ख़त्म हो गई। दोस्त में भी ऐसा होता है, बातचीत ख़त्म हो गई, भाई तुम मेरा फ़ोन नहीं उठाते तो तुम मेरा फ़ोन नहीं करते तो हम भी तुम्हें नहीं करेंगे, हर बार हम ही क्यों करें। ये सब तरीके के गिव एंड टेक होते हैं, है ना। वो हमारे किस फंक्शन में आया था कि हम उसके फंक्शन में जाएं, वो हमारे लिए क्या किया था कि हम उसके लिए कुछ करें, ये सब गिव एंड टेक सभी रिलेशन में होते हैं। बस माँ बाप वाले रिलेशन में जो है वही निस्वार्थ प्यार है दुनिया में, बाकी कोई भी प्यार निस्वार्थ नहीं है। इसलिए कहा जाता है कि माँ बाप और गुरु का ऋण नहीं चुकाया जा सकता, बाकी सबका ऋण चुकाया जा सकता है। अब ये जो लोग लिख रहे हैं कि पापा स्वार्थी होते हैं, देखो एक बात बता दें, बाप का प्यार दिखता नहीं है, बाप का प्यार हमेशा दिखता है जब तुम उस एज पे पहुंचते हो। बाप का प्यार कभी भी रिफ्लेक्ट नहीं होता, बाप हमेशा हार्ड बना रहता है। आप माँ के गले लग जाते हो, बाप के गले नहीं लगते हो ना। बाप भी चाहता है कि आप उसके गले लगो। और बाप का प्यार तब समझ में आता है जब आप बाप बनते हैं या जब आप उम्र के उस पड़ाव पे पहुंचते हैं। बाप के लिए रिस्पेक्ट जो है सबसे ज़्यादा कम होती है टीनेज में। बाप दुश्मन दिखता है, बाप जो है सबसे बड़ा दुश्मन दिखता है। और उसके बाद फिर आपकी शादी हो जाती है, फिर आपको बच्चा होता है, आपके बाप बनते हैं। फिर धीरे धीरे आपको समझ में आता है कि मेरे बाप ने वो दस साल की उम्र में जो किया था वो क्यों किया था, पंद्रह साल की उम्र में वो वाला जो किया था जिससे मैं उनकी नफरत करने लगा वो क्यों किया था, बीस साल की उम्र में जो किया था वो क्यों किया था। और फिर जैसे जैसे आप और बुजुर्ग अवस्था में जाते हैं, बाप के लिए रिस्पेक्ट आपकी बढ़ती चली जाती है। और हर टीनेजर बाप से नफरत नफ, जो है वो करता है कि अरे मेरे बाप, मेरी माँ ही मेरी सब कुछ है। तो ये होता है, ठीक है, क्लियर है। तिरुवनंतपुरम में बीएमएस की केरल इकाई द्वारा आयोजित महिला मजदूर सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया? दोस्तों एक बात बता दें, तुम चंद्रमा की रोशनी में शीतलता पाते हो, तुम्हें चंद्रमा बहुत अच्छा लगता है। तुम चंद्रमा की रोशनी में शीतलता पाते हो, तुम्हें बहुत अच्छा लगता है कि मेरी माँ हमको हर चीज़ दे रही है, हर फैसिलिटी दे रही है, हर तरीके की आज़ादी दे रही है। लेकिन इन तुम लोगों के ऊपर एक बरगद का पेड़ है जो एक सिक्योरिटी है, वो बाप की है।
वो वो सूर्य है दोस्तों, जो ये चंद्रमा की शीतलता है ना, ये इसी सूर्य की रोशनी से आती है। तो ये जो तुम माँ का गुणगान करते हो, ये इसके पीछे बाप खड़ा है, इसलिए तुम माँ की इतनी गुणगान कर पा रहे हो, ठीक है। बात समझ में आ रही है? तो ये वो चांद है जिसकी रोशनी और प्रकाश और शीतलता सब सूर्य से आ रहा है, वरना चंद्र ग्रहण हो जाता बेटा। तो तिरुवनंतपुरम में बीएमएस की केरल इकाई द्वारा आयोजित महिला मजदूर सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया है? तो दोस्तों ये स्मृति ईरानी ने किया है। किसने किया है? जो है स्मृति ईरानी ने किया है, ठीक है। क्लियर है, बात समझ में आ रही है? ओके, चलिए, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। तो दोस्तों स्मृति ईरानी ने इनॉग्रेट किया women labourer convention in Kerala, ठीक है। केरल की बात करें, तिरुवनंतपुरम यहाँ की राजधानी है दोस्तों। पी विजयन यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, आरिफ मोहम्मद खान यहाँ के राज्यपाल हैं। आरिफ मोहम्मद खान ने वन स्कूल वन आईएएस शुरू किया था, ठीक है। क्लियर है, बात समझ में आ रही है। तिरुवनंतपुरम में विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर भी है, अभी बेस्ट बेस्ट म्यूनिसिपालिटी का अवार्ड भी मिला था, ठीक है। क्लियर है, ओके। दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा राज्य सुशासन विनियमों को मंजूरी देने वाला देश का पहला राज्य बन गया है? तो दोस्तों जो है यहाँ पे जो है महाराष्ट्र। शिखा मिश्रा तुमसे दस साल बाद बात करेंगे भाई, अब कोई ना कोई एक्सेप्शन हो सकता है, लेकिन जो है दस साल बाद बात करेंगे। वैसे तो बहुत सारे माँ भी हैं जो अपने बच्चों को घर से बेदखल कर देती है, तो दस साल बाद तुमसे बात करेंगे कि तुम्हारी जो राय है आज अपने फादर को लेके, क्या अभी भी है वही राय? जब तुम उस उम्र के पड़ाव पर पहुंच जाओगे, जब तुम खुद एक जो है माँ बाप बनोगे, तब तुमसे पूछा जाएगा। तो दोस्तों जो है यहाँ पे महाराष्ट्र, महाराष्ट्र जो है ये राज्य है दोस्तों जिसने सुशासन विनियमों को मंजूरी दी है। गुड गवर्नेंस रेगुलेशन को अप्रूव करने वाला दोस्तों ये पहला स्टेट है। दोस्तों गुड गवर्नेंस डे हम लोग अटल बिहारी वाजपेयी जी के बर्थडे पर मनाते हैं 25 दिसंबर को, ठीक है। बात समझ में आ रही है, क्लियर है, ओके। महाराष्ट्र मुंबई एकनाथ शिंदे, रमेश बैस गवर्नर हैं दोस्तों यहाँ के। रमेश बैस पहले झारखंड के गवर्नर थे, अब जो है दोस्तों ये महाराष्ट्र के गवर्नर हो गए भगत सिंह कोश्यारी की जगह, ठीक है। क्लियर है।
ओके दोस्तों, आरबीआई ने जो है 2022-23 के लिए केंद्र सरकार को कितने रुपए के लाभांश भुगतान को मंजूरी दी है? तो दोस्तों कितने रुपए के डिविडेंड पे आउट को दोस्तों सेंट्रल गवर्नमेंट को मिला है आरबीआई की तरफ से? तो दोस्तों सत्तासी हजार चार सौ सोलह करोड़ रुपए मिले, सत्तासी हजार eighty seven thousand four hundred sixteen crore रुपए ये दोस्तों जो है डिविडेंड यानी लाभांश जो है आरबीआई को प्रॉफिट हुआ है तो भाई उसकी जो मालिक है वो तो भारत सरकार है, उसमें जो पैसे लगे हैं शेयर, शेयर होल्डर्स को ही डिविडेंड मिलते हैं दोस्तों। तो दोस्तों ये जो 602वीं बैठक थी नरे शक्तिकांत दास जी की, उसमें ये डिसीजन लिया गया है। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है। बोर्ड ने जो है दोस्तों जो है कंटिजेंसी रिस्क बफर को 6% मेंटेन करते हुए बाकी जो पैसा है वो जो है भारत सरकार को दे दिया है, भारत सरकार को दे दिया है। ठीक है, क्लियर है। पिछले साल जो थी दोस्तों डिविडेंड जो ट्रांसफर हुआ था वो तीस हजार रुपए का ट्रांसफर हुआ था। ठीक है, 30,307 करोड़ का 2021-22 में। ठीक है, बात समझ में आ रही है, क्लियर। चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों आरबीआई की बात करें, इसकी स्थापना 1 अप्रैल 1935 को हुई थी। आरबीआई सरकारी बनी थी 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। मुंबई इसका हेडक्वार्टर है। हिल्टन यंग कमीशन के रिकमेंडेशन पर आई थी, जिसे royal commission on Indian currency and finance कहा गया, जिसने 1921 में दोस्तों जो है कमेटी बनी थी और 1926 में इसने अपनी रिपोर्ट दी थी दोस्तों, और उसके करीब 10 साल बाद जाकर के जो है दोस्तों जो है ये संस्था आई थी। 27 में बिल आया था आरबीआई का लेजिस्लेटिव असेंबली में, लेकिन फेल हो गया था, फिर दोबारा आया तो पास हुआ। ऑसबॉर्न स्मिथ दोस्तों पहले गवर्नर थे, पहले इंडियन गवर्नर सीडी देशमुख थे दोस्तों। 1938 में दोस्तों आरबीआई ने पहला नोट छापा था 5 रुपए का, और उस समय जो थे दोस्तों जो है गवर्नर वो जेम्स टेलर थे। दोस्तों 1 रुपए को नोट को छोड़ के सारे सिग्नेचर आरबीआई के गवर्नर ही करते हैं, सारे नोटों पर। 1 रुपए के नोट पर वित्त सचिव करते हैं, फाइनेंस सेक्रेटरी, जो कि एक आईएएस ऑफिसर होता है, मंत्री नहीं होता है। ठीक है, सीडी देशमुख के नाम से चर्चगेट रेलवे स्टेशन का नाम अभी बदला गया है दोस्तों। सीडी देशमुख एक ऐसे भारत के पहले गवर्नर आरबीआई के थे जिन्होंने बजट भी पेश किया था। ठीक है, बात समझ में आ रही है। सबसे कम दिन के गवर्नर थे, 20 दिन के जो है वो अमिताभ घोष, सौरभ झा बता रहे। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। और लॉन्गेस्ट थे बेनेगल रामा राव जो 7 साल एक सौ संतानवे दिन रहे। वाह रे सौरभ झा वाह, गेम चेंजर बैच तो भाई साहब दिल लगा के सौरभ झा ने ही पढ़ा है, क्या बात है, है ना। लेकिन जो तुम लोग की सोच है पिता को लेकर के, ये जो है मुझे बहुत दुख पहुंचाई है आज। मैं बहुत सदमे में हूँ कि आप लोग अपने फादर के लिए जिसने आपको जन्म दिया, पाल पोस के इतना बड़ा किया, उसके बारे में ऐसी राय रखते हैं। भाई मैं जो है मैं मान गया कि कलयुग आ चुका है, अगर ऐसे बाप भी हैं तो भी कलयुग आ चुका है, और तुम लोग जैसे बेटे भी हैं तो भी कलयुग आ चुका है। तो दोस्तों जो है सौरभ शक्तिकांत दास जी 25वें गवर्नर है। जैसे मुझे याद आ गया उसका जो आ, एक आ, क्या नाम था उसका यार, जो आ, और मालीवाल जो है, स्वाति मालीवाल जो महिला आयोग के अध्यक्ष थी, उसके फादर एयरफोर्स में थे। वो जो है उसके फादर जो पी के आते थे तो उसकी माँ को मारते थे, पीने के बाद वो आदमी शैतान का रूप ले लेता था, तो बच्चे को भी मारते थे। तो अब उसने जो है उसका लीवरेज लेने के लिए आठ मार्च को एक महिला दिवस के दिन एक जो है सम्मेलन किया, और सम्मेलन करके जो है वो उसने जो है वहां बोला कि मेरे फादर मेरा यौन उत्पीड़न करते थे, सेक्सुअल असॉल्ट करते थे। अब भाई साहब उसके हस्बैंड जो एक विधायक है उससे पूछा गया कि भाई तुम बताओ, वो उसको तलाक भी दे चुकी थी स्वाति मालीवाल, तो वो कहे कि भाई हमको तो कभी स्वाति जी ने ऐसा नहीं बताया कि उनके फादर उनका यौन उत्पीड़न करते थे। भाई मारते पीटते थे ये तो बात अपनी जगह, तो उत्पीड़न और यौन उत्पीड़न में अंतर होता है, अब उनको कौन समझाए। और फिर दो तीन साल पहले वही लिखी थी ट्वीट पर कि मुझे अपने फादर पे गर्व है, मैं एक एयरफोर्स ऑफिसर की बेटी हूँ, मैं झुकूंगी नहीं। तो कहे कि ये कैसे हो सकता है कि आप अपने फादर पे गर्व भी करती हैं और आप फिर अपने फादर के मरने के बाद उनके ऊपर ऐसे आरोप लगा रही हैं, मरे हुए फादर पे ऐसे आरोप लगा रही हैं। तो बाप का प्यार समझ पाना सबके बस की बात है भी नहीं, तो नहीं समझ में आएगा अभी, यानी उम्र के बहुत छोटे पड़ाव पे हैं आप लोग। दोस्तों टी रविशंकर डिप्टी गवर्नर हैं, एम के जैन जो है दूसरे हैं, माइकल पात्रा तीसरे हैं, एम राजेश्वर राव चौथे हैं। ठीक है, क्लियर है। तो ये चार डिप्टी गवर्नर हैं आरबीआई के। दोस्तों राष्ट्रीय जल पुरस्कार नेशनल वाटर अवार्ड के सर्वश्रेष्ठ सहकारी स्थानीय निकाय कैटेगरी में किस शहर को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ? Which city has received the first rank in the best urban local body category of the National Water Award 2002? तो दोस्तों जो है ये जो है चंडीगढ़ को दोस्तों जो है प्रथम स्थान मिला है। चंडीगढ़ को दोस्तों जो है प्रथम जो है प्रथम स्थान मिला है। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है? ओके। चंडीगढ़ में ही दोस्तों जो है 5000 से ज्यादा तिरंगे का वो सिंबल बना करके मानव आकृति के थ्रू दोस्तों जो है तिरंगा बना के भी एक रिकॉर्ड बनाया गया था चंडीगढ़ में। ओके, क्लियर है, बात समझ में आ रही है? चलिए, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त।
तो दोस्तों जो है यहाँ पे देखा जाए तो चंडीगढ़ को पहली रैंक मिली है ना। पिछले साल के वाटर अवार्ड मुझे याद है कि जब यूपी को अवार्ड मिला था। दोस्तों कुछ रिसेंट के अवार्ड की अगर हम लोग बात करें तो दोस्तों फ्रांस का जो हाईएस्ट अवार्ड है वो दोस्तों टाटा सन्स के चेयरमैन को मिला है, एन चंद्रशेखरन जी को। ये बिजनेस ट्वेंटी के भी हेड हैं और ये दोस्तों जो है महाराष्ट्र इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल के भी हेड है। दोस्तों फ्रांस का भी सर्वोच्च सम्मान जो है किरण नादर जी को भी मिला था। फ्रांस की बेस्टिल डे परेड में मोदी जी जाने वाले हैं। दोस्तों सागर श्रेष्ठ सम्मान अवार्ड जो है वो कोचीन पोर्ट को मिला है। सागर श्रेष्ठ जो है सम्मान अवार्ड, यही कोचीन पोर्ट पे वाटर मेट्रो प्रोजेक्ट को दोस्तों मोदी जी ने शुरू किया है। यही कोची मेट्रो ने आरबीआई की सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी को पहले यूज करना शुरू किया है। इसी कोचीन शिपयार्ड ने भारत का पहला इंडियन एयरक्राफ्ट करियर बनाया दोस्तों, विक्रांत बनाया। कोचीन शिपयार्ड ने ही ये वाटर मेट्रो वाली सारी शिप्स बनाई हैं, है ना। इसी कोचीन एयरपोर्ट में दोस्तों, एयरपोर्ट की बात कर रहे हैं, एयरपोर्ट को United Nation Environment Programme Nairobi Kenya जिसका हेडक्वार्टर है, जिसके 5 जून को जन्म लेने की वजह से ही वर्ल्ड हम लोग पर्यावरण दिवस 5 जून को मनाते हैं। 1972 में इसकी स्थापना हुई थी। उसने champion of the earth award दिया था। ये आ, सोलर पावर से चलने वाला दुनिया का पहला एयरपोर्ट है। उसे मिशन सेफ गार्डिंग में कोरोना के समय में यात्रियों की सुरक्षा के लिए कोविड चैंपियन अवार्ड भी मिला है। तो ये सब कोचीन से रिलेटेड है। कोचीन में ही दोस्तों जो नेवी नेवल बेस है वो साउदर्न नेवल कमांड कहा जाता है दोस्तों उसको, ठीक है। सागर श्रेष्ठ सम्मान, लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दोस्तों जो है वो जयंत नर्लीकर जी को मिला है। भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड जो है दोस्तों जो है वो योगी आदित्यनाथ जी को मिला है। यूनेस्को का वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम प्राइज दोस्तों 3 ईरान की पत्रकारों को मिला हुआ है दोस्तों, नीलोफर हामेदी, इलाह इलाहे मोहम्मदी और Narges Mohammadi. BAFTA award British film and television award जो है दोस्तों वो यूके की भारतीय मूल की अभिनेत्री जो टेलीविजन कलाकार है मीरा सयाल को मिला है, जो कि ब्रिटेन में दोस्तों टेलीविजन सीरियल में काम करती हैं, ठीक है। दोस्तों भारत और किस देश के बीच एक नेवी एक्सरसाइज अल मोहम अल मोहाद अल हिंदी का दोस्तों जो है क्या किया गया, आयोजन किया गया। अल मुहाद अल हिंदी दोस्तों जो है पिछले साल ही शुरू हुआ है सऊदी अरब के साथ। सऊदी अरब के साथ सऊदी अरब की कैपिटल रियाद है और रियाल दोस्तों क्या है, इसकी करेंसी है। रिया जो है सऊदी अरब जब से चली गई तभी से दोस्तों ये जो है हुआ है कि रिया को बस याद रखना है हम लोग को। उसके बाद रियाद जो है वो इसकी कैपिटल है और रियाल जो है वो इसकी करेंसी है, ठीक है। स्पेलिंग यही है। ओके, क्लियर है, बात समझ में आ रही है। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद।
जबरदस्त। तो दोस्तों अल मोहाद अल हिंदी जो है दोस्तों ये नेवी एक्सरसाइज, इसमें आईएनएस तरकस हमारे यहाँ से गया, आईएनएस सुभद्रा भी गया। आईएनएस का मतलब क्या होता है दोस्तों? इंडियन नेवल शिप, जो शिप होती है भारत की वो आईएनएस पहले लिखा जाता है, इंडियन नेवल शिप, है ना। जैसे पाकिस्तान वाली पे लिखा रहेगा पाकिस्तान नेवल शिप, यानी पीएनएस लिखा होगा, ठीक है। बात समझ में आ रही है। सऊदी अरब के किंग फहाद स्टेडियम में संतोष ट्रॉफी कर्नाटका ने जीता मेघालय को हरा करके। वेरी गुड रोहित किशन जी, कल शाम को ही हम लोगों ने पढ़ा है बेस्ट 200 में, है ना। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार। तो इस जो है पोत पर दोस्तों जो है धनुष जहाज भी पहुंचा था। दोस्तों अगर हम लोग बात करें, कल छठवां सबमरीन भी पहुंच गया, जो है परीक्षण हो गया आया जो है वो वगसीर का, Kalvari class Scorpene class submarine जो मझगांव सब डॉक सब बिल्डर ने बनाया है, जो फ्रांस के सर्टिफिकेट पे बनता है। कलवेरी पहला था, दूसरा करंज, तीसरा खंडेरी, तीसरा वेला, चौथी वगसीर और पांचवी छठवीं वगसीर। छह की छह सबमरीन दोस्तों जो है जो है आ चुकी हैं। कुछ रिसेंट की एक्सरसाइज की बात करें दोस्तों तो जो है आ, असम में दोस्तों भारतीय सेना ने जो है गजराज और संयुक्त बाढ़ राहत अभ्यास चलाया दोस्तों, जो है जल राहत, उस एक्सरसाइज का नाम है जल राहत। दोस्तों हगरामा ब्रिज जो है ये मानस नदी पर है, मानस नदी से ही दोस्तों जो है मानस नेशनल पार्क भी है दोस्तों, और मानस नेशनल पार्क भूटान के अंदर तक गया हुआ है, क्योंकि भाई जंगल है वो कहीं बाउंड्री में थोड़ी बन जाएगा, शेर को थोड़ी बोलोगे कि अरे भारत में ही रहो, भूटान में मत जाना। तो दोस्तों जो है पंछी नदियां पवन के झोंके, कोई सरहद ना इन्हें रोके, सरहद तो इंसानों के लिए है, सोचो हमने और तुमने क्या पाया इंसान होके। तो दोस्तों भारत इंडोनेशिया के बीच चौथा समुद्र शक्ति अभ्यास जो है वो बॉटम इंडोनेशिया में हुआ है। भारत और आसियान के बीच में दोस्तों जो पहला समुद्री अभ्यास हुआ है वो चांगी नेवल बेस पे हुआ है सिंगापुर में। साउथ चाइना सी पे दोस्तों चाइना अपना कब्जा करता है, अपना आधिपत्य जमाता है, वहां पे किया विवादित जगह। आसियान 10 देशों का संगठन है जिसका हेडक्वार्टर इंडोनेशिया जकार्ता में है। इस बार मीटिंग भी जकार्ता में हो रही है। लेकिन दोस्तों इंडिया के साथ एक्सरसाइज जो हुआ है वो सिंगापुर में हुआ है। सिंगापुर का चांगी एयरपोर्ट दोस्तों बेस्ट एयरपोर्ट भी चुना जाता है। सिंगापुर में सबसे ज़्यादा एफडीआई भी हमारे पास आती है। सिंगापुर पांचवा ट्रेडिंग पार्टनर भी हमारा है। दोस्तों इंडिया और यूके के बीच में अजय वॉरियर हुआ जो यूके में हुआ दोस्तों। लॉक शील्ड नाटो का एक बहुत बड़ा साइबर डिफेंस एक्सरसाइज था जो टालिन एस्टोनिया में हुआ। और दोस्तों इंडियन एयरफोर्स और ग्रीस के एयरफोर्स ने इनियोचोस का आयोजन किया ग्रीस में दोस्तों, ठीक है, इनियोचोस का। दोस्तों इटालियन ओपन टाइटल का मेंस सिंगल खिताब किसने जीता है दोस्तों ये बताइएगा फटाफट।
तो दोस्तों इटालियन ओपन टाइटल जो है वो डेनिल मेडवेडेव ने जीता है, डेनिल मेडवेडेव ने जीता है, ठीक है। ये डेनिल मेडवेडेव भाई साहब ये जो है बहुत लोगों का विजय रथ रोक चुके हैं। डेनिल मेडवेडेव किस देश के हैं, कहीं लिखा है इसमें? मुझे जहां तक याद आ रहा है ये बंदा रशिया का है, इसने बहुत सारे लोगों का विजय रथ रोका है। और देखो नोवाक जोकोविक को भी दोस्तों इसने जो है बहुत परेशान किया है। दोस्तों सुझोउ में दक्षिण कोरिया को तीन जीरो से हरा के किस देश ने तेरहवां सुदीरमन कप जीता है दोस्तों? तो सुदीरमन कप जो है वो चीन ने जीता है, ठीक है, तेरहवां। तो दोस्तों जो है टेनिस खिलाड़ियों का देश हमें याद रहना चाहिए। ओके, क्लियर है, वेरी गुड। दोस्तों भारतीय क्रिकेट टीम ने निम्नलिखित में से किसके साथ एक नया किट प्रायोजन समझौता किया है? न्यू किट स्पॉन्सरशिप डील दोस्तों इंडियन क्रिकेट टीम ने किसके साथ की है? भाई साहब आईपीएल में सीएसके जो है पहुंच गया, हार्दिक पंड्या का घमंड को तोड़ते हुए। हार्दिक पंड्या और गुजरात टाइटन जो नंबर वन पे थी, उस बेचारे को एक मैच और खेलना पड़ेगा और तब वो फाइनल पहुंचेगा। <laughs> और धोनी धोनी है वो भाई साहब एक मैच खेल के फाइनल में पहुंच गया। तो जो है ये अब मैच जीत जाते तो जो है हार्दिक पंड्या फाइनल में पहुंच जाते, गुजरात टाइटन फाइनल में पहुंच जाते। अब हो सकता है हार जाए मुंबई से, हो सकता है मुंबई से हार जाए। अब देखो अगला मैच जो मुंबई और किसके बीच में होने वाला है, उसमें से जो जीतेगा वो अब हार्दिक पंड्या की टीम से एक साथ खेलेगा, ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो दोस्तों धोनी जो है पहुंच गए फाइनल में, जैसे कि पूरे देश ने ऐसे स्टेटस लगाया, मैंने कल देखा, जैसे कि इंडिया फाइनल में पहुंचा हो। धोनी के फाइनल में पहुंचने पर दोस्तों जो है ऐसे जैसे मैं देख रहा था आतिशबाजी हो रही जैसे इंडिया फाइनल में पहुंचा हो। और मतलब धोनी का ये आखिरी मैच नहीं था, ये देख करके लोग खुशी मना रहे थे कि अभी फाइनल में भी मोदी अरे जो है धोनी दिखेगा। और धोनी जब बैटिंग करने पहुंचा, साढ़े तीन करोड़ लोग जियो सिनेमा पे लाइव थे। टीवी छोड़ दो, टीवी पे तो जितने लोग लाइव थे वो तो पता नहीं, लेकिन जियो सिनेमा पे साढ़े तीन करोड़ लोग लाइव थे, जो मोबाइल पे चलता है। अलग ही फैन, अलग ही फैन है भाई साहब धोनी के, अलग ही। तो दोस्तों जो है यहाँ पे एडिडास जो है दोस्तों जो है इसको जो है किया गया। अभी दोस्तों कुछ दिन पहले आपने देखा था किलर को दोस्तों जो है बनाया गया था, किरण का नाम की कंपनी को। दोस्तों वैसे इसका जो बाईजूस है ना, इसका जो स्पॉन्सर जो मेन है वो बाईजूस है, पहले ओप्पो हुआ करता था। ओके, क्लियर है, बात समझ में आ रही है।
तो दोस्तों बीसीसीआई का एक बार केसीबी के कौन बने करोड़पति में क्वेश्चन आया था कि बीसीसीआई में फर्स्ट सी क्या है, तो फर्स्ट सी लोग क्रिकेट टिक करते हैं, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड हिंदी में बोलते हैं तो क्रिकेट टिक करते हैं, लेकिन इसका फुल फॉर्म थोड़ा उल्टा सीधा है, board of control for cricket in India, तो इसलिए दोस्तों याद रखिएगा, ठीक है। धोनी जो है दोस्तों जो है वायाकॉम 18 के ब्रांड एम्बेसडर हैं और वायाकॉम 18 का ही जियो सिनेमा चलता है, है ना। और जियो पे वो सिग्नेचर जब ऑटोग्राफ देते हैं, अभी सुनील गावस्कर ने अपने शर्ट पे ऑटोग्राफ लिया, सारे खिलाड़ियों को ऑटोग्राफ दिए, जियो पे ऑटोग्राफ दिए, जियो के 1 करोड़ सब्सक्राइबर बढ़ गए। क्या बात है रोहित, वेरी गुड। तो दोस्तों बीसीसीआई के हेड रोजर बिन्नी हैं और दोस्तों वानखेड़े स्टेडियम में इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में, जहां पे सचिन की स्टैच्यू लगाई गई है, मूर्ति लगाई गई। बीसीसीआई और वैश्विक स्पोर्टवेयर दिग्गज नाइकी के बीच 3 साल के समझौते की समाप्ति हो गई। नाइकी की जगह एडिडास आ गया दोस्तों, ठीक है। बीसीसीआई और एमपीएल स्पोर्ट्स और स्पोर्ट्स मर्चेंडाइज बीच ब्रांड के बीच साझेदारी पर हस्ताक्षर के साथ एक नए युग की शुरुआत हुई है, मोबाइल प्रीमियर लीग। तो देखिए मोबाइल प्रीमियर लीग भी दोस्तों यहाँ पे कुछ बना है, ठीक है, क्लियर है। चलिए बहुत बढ़िया। तो बीच में मोबाइल प्रीमियर लीग हट गया था ना, तो यहाँ पे एक मोबाइल प्रीमियर लीग के साथ भी दोस्तों जो है पार्टनरशिप यहाँ पे दिख रही है। किलर के साथ एक हुई ही है दोस्तों, है ना, और एक जो है अपनी बाईजूस के साथ भी है। वैसे दोस्तों अगर टाटा आईपीएल की देखा जाए तो टाटा स्पॉन्सर ऑफिशियल पार्टनर जो है उसका हर्बल लाइफ है, ओके, ये भी याद रखिएगा। दोस्तों जो है बायोडाइवर्सिटी का डे कब मनाया जाता है? तो बायोडाइवर्सिटी का डे 22 मई को मनाया जाता है दोस्तों, ठीक है। इसकी थीम क्या है? From agreement to action, building back biodiversity, जैव विविधता। जैव विविधता हमारे देश में, दुनिया में अलग अलग जंतु हैं और सबको जीने का हक है, सबको रहने का हक है दोस्तों, सबके सबके संरक्षण की जो है बात होनी चाहिए, कोई भी प्रजाति विलुप्त नहीं होना चाहिए दोस्तों, इस पर जो है ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। दोस्तों वर्ल्ड टर्टल डे जो है किस दिन मनाया जाता है? तो वर्ल्ड टर्टल डे दोस्तों जो है ये 23 मई को मनाया जाता है, कछुआ दिवस। दोस्तों कछुआ सेंचुरी हमारे देश में कहां पर है? कछुआ सेंचुरी है वाराणसी में, मोदी जी के संसदीय क्षेत्र में, वाराणसी से चंदौली के बीच में गंगा नदी में 8 किलोमीटर के रेंज को कछुआ सेंचुरी कहते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। अभी कुछ कछुए की प्रजाति के लिए इंडेंजर्ड स्पीसीज वाले जो है सीओपी में दोस्तों कॉन्फ्रेंस ऑफ द पार्टीज में भारत ने बात भी कही थी, कोई वाइट करके था, कोई छोटा टर्टल था, उसके बारे में बात भी कही थी दोस्तों, ठीक है, क्लियर है। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त।
दोस्तों कछुए जो है दोस्तों आते हैं उड़ीसा के तट पे जो है अंडे देने के लिए। उस समय जो है वो शायद बारिश के बाद का समय होता है, उस समय उस पूरे तट पे एक भी इंसानों को नहीं आने दिया जाता है। नवीन पटनायक सरकार इतनी व्यवस्था लगाती है कि वहाँ पे जो है पूरे कछुओं के लिए जो है कि वो अपना अंडा दें अच्छे से, उसके लिए पूरी व्यवस्था बनाई जाती है। क्लियर है, बात समझ में आ रही है? तो दोस्तों कछुआ ही रेस जीतता है और तुम लोग मेरे कछुए हो और कछुआ ही जीतेगा, है ना। एक एस्पिरेंट करके दोस्तों एक जो है वेब सीरीज आई थी, पता नहीं उसका एक ही दो तीन एपिसोड आया, फिर लग रहा है बंद हो गया क्या, सब ज़्यादा पैसा मांगने लगे होंगे उसके <laughs> कलाकार। तो दोस्तों उसमें जो गाना भी था कछुआ ही जीतेगा, तो ये बहुत देख के मुझे अच्छा लगा है कि मेरा ही डायलॉग सब मार रहे हैं। दोस्तों जो है end obstetric fistula, obstetric fistula के अंत का अंतर्राष्ट्रीय दिवस जो है दोस्तों ये 23 मई को मनाया जाता है। ठीक है, क्लियर है? चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों गुजरात के देवभूमि द्वारिका जिले के ओखा में national academy of coastal policing के स्थायी परिसर की आधारशिला किसने रखी है? Who has laid the foundation stone for the permanent campus of the National Academy of Coastal Policing at Okha, Gujarat, Devbhoomi Dwarka district? तो दोस्तों जो है ये अमित शाह जी ने इसकी आधारशिला रखी है। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है? चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार। दोस्तों अगर अमित शाह जी के द्वारा जो है कुछ रिसेंट में दोस्तों इनॉग्रेशन को देखा जाए तो दोस्तों इन्होंने वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम को अरुणाचल प्रदेश के किबिथू में शुरू किया। अब ये भी बॉर्डर पे कॉलोनी बसाएंगे, खाली चाइना ही को थोड़ी हक है कॉलोनी बसाने का। किबिथू में दोस्तों इन्होंने ये प्रोग्राम शुरू किया है। किबिथू में सीडीएस विपिन सिंह रावत जी के नाम से रोड भी बनाई गई है 22 किलोमीटर की, और मिलिट्री कैंप का भी नाम उनके नाम पे रखा गया है। दोस्तों वैदिक विरासत पोर्टल का उद्घाटन इन्होंने किया है। ठीक है, बात समझ में आ रही है। दोस्तों गुजरात में सारंगपुर में चौवन फीट ऊंची मूर्ति का दोस्तों इन्होंने उद्घाटन किया। इन्होंने मणिपुर में दोस्तों जो है इन्होंने एक सौ बाईस मीटर ऊंची पोलो के खिलाड़ी की मूर्ति का अनावरण किया था। यह भी क्वेश्चन एग्जाम में आया था। कल मैंने पूछा था भारत के पहले कोऑपरेशन मिनिस्टर कौन है और सहकारिता मंत्री कौन है, तो सबने राजनाथ सिंह पता नहीं क्या कमेंट में लिख रहे थे। अरे भाई अमित शाह जी हैं, जुलाई 2021 में बने हैं। अमित शाह जी सहकारिता मंत्री बने हैं। सहकारिता से समृद्धि, सहकारिता कोऑपरेटिव सोसाइटी ही तो अमूल है, इफ्को कोऑपरेटिव सोसाइटी ही तो है, सबसे ज्यादा कोऑपरेटिव बैंक गुजरातियों के ही तो हैं। तो ये जो है कोऑपरेशन मिनिस्टर बने हैं। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है।
दोस्तों प्रधानमंत्री मोदी जी ने हाल ही में किस देश में महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण किया? तो दोस्तों महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण जो है वैसे तो जॉर्जिया में एस जयशंकर कर चुके हैं, अभी यूनाइटेड नेशन में सिक्योरिटी काउंसिल की अध्यक्षता दिसंबर में की थी भारत ने, उस दिसंबर में भी जो है कि न्यूयॉर्क में महात्मा गांधी की मूर्ति लगा चुके हैं। तो दोस्तों महात्मा गांधी जी की मूर्ति यहाँ लगी। अभी आ, शिवाजी महाराज की मूर्ति शायद मॉरिशस में लगाई गई थी, मॉरिशस में ना या मालदीव में कुछ एक जगह लगाई गई थी। तो दोस्तों महात्मा गांधी जी की मूर्ति जो ये वाली लगी है ये कहाँ पे लगी है? जापान में। जापान में दोस्तों हिरोशिमा में अभी जी सेवन समिट में गए थे मोदी जी, हिरोशिमा में न्यूक्लियर अटैक। तो न्यूक्लियर और मोदी जी विपरीत है। न्यूक्लियर जहां विध्वंस का आखिरी रूप है, वहां दोस्तों शांति और सत्य और अहिंसा का जो है एक प्रतीक है, वो है दोस्तों जो है महात्मा गांधी। हिरोशिमा अगर क्रूर आक्रांताओं की आखिरी पराकाष्ठा है तो महात्मा गांधी उस आक्रमण को सहने की आखिरी पराकाष्ठा है दोस्तों। तो इन दोनों का संगम किया गया है वहां पे महात्मा गांधी। ठीक है, क्लियर है। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। महात्मा गांधी जी दोस्तों तेरह बार जेल गए, तेरह बार जेल गए आज़ादी के आंदोलन के लिए, और एक बार तो दोस्तों उनको छह साल की जेल हुई थी। लेकिन ये ऐसा नहीं था कि रुक जाएं, वो जेल से निकलते। एक बार तो ऐसा हुआ कि 16 तारीख को जेल से निकले, 17 तारीख को फिर कानून तोड़ा, फिर जेल गए, फिर 17 तारीख को जमानत हुआ, फिर निकले, फिर 18 तारीख को कानून तोड़ा, फिर जेल गए। तो ये सब वो साउथ अफ्रीका में भी कर रहे थे। तो दोस्तों ये वकील आदमी थे, हार मानने वाले आदमी नहीं थे। इसीलिए कहा जाता है कि मजबूरी का नाम महात्मा गांधी। और दोस्तों जो है इंटरनेशनल डे ऑफ पीस इन्हीं के बर्थडे पर पूरी दुनिया मनाती है 2 अक्टूबर को। दोस्तों 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा पर अमेरिका ने सेकेंड वर्ल्ड वॉर में दोस्तों जो है बम पटका था, जिससे कि पूरा शहर तबाह हो गया था। 1,40,000 लोग मारे गए थे। और ये लोगों की संख्या है, जमीन, इंफ्रास्ट्रक्चर, पूरा शहर तबाह होना, जीव जंतु के मरना, ये सब तो काउंट ही नहीं किया जा रहा है। रुपए का नुकसान तो जो है दोस्तों किया ही नहीं जा रहा। ठीक है, सौरभ झा कह रहे हैं कि सर वो शांत रह करके नोटों पर छप गए और वो फांसी पर लटक कर दिलों में बस गए। अच्छा एक बात बताओ, गांधी जी के अलावा तुम अपने किसी एक नेता का नाम बताओ जिसको पूरी दुनिया जानती है। लोग कहते हैं कि भगत सिंह की फोटो लगा दो, लाल बहादुर शास्त्री की लगा दो, महाराणा प्रताप की लगा दो, तुम्हारा कोई इंडियन ऐसा लीडर है जिसको पूरी दुनिया जानती है?
तो भगत सिंह की पूजा तो बुरहान वानी भी करता है, वो कहता है कि हम भी फ्रीडम फाइटर हैं। वो तो हर बंदूक उठाने वाला भगत सिंह को अपना आइडियल बताता है। तो क्या अगर देखो भगत सिंह हम लोग के आदर्श हैं, अगर भगत सिंह को जो है अगर आप फोट, आ, फोटो पे लगाएंगे तो सब लोग बंदूक उठा लेगा, अगर महात्मा गांधी को लगाएंगे तो पूरी दुनिया में शांति आएगी। भाई किसके आदर्शों पे आप चलना पसंद करेंगे, बंदूक उठाने के? तो फिर तो नक्सली भी अपने आप में भगत सिंह है, कश्मीर के जो आतंकी हैं वो भी अपने आप में भगत सिंह है। तो इसलिए जो है सिंबल ऐसे लगाए जाते हैं जिससे कि शांति आए भाई, वो जो है बवाल ना हो जाए, समझ रहे हो। तो सिंबल भी बहुत ज़्यादा सोच समझ के लगाए जाते हैं। दोस्तों पद्म प्रसिद्ध पद्म भूषण पुरस्कार विजेता श्री राम जी सुतार ने इसको बनाया है। राम जी सुतार ने दोस्तों जो है इस मूर्ति को बनाया है। इसी मूर्ति राम जी सुतार ने दोस्तों जो है 125 फीट वाली जो हैदराबाद में अंबेडकर साहब की मूर्ति लगी उसको भी बनाया है। अभी छत्रपति शिवाजी महाराज की मूर्ति मुंबई में लग रही है उसको भी बनाया है। और जो दुनिया की सबसे ऊंची मूर्ति है 182 मीटर की स्टैचू ऑफ यूनिटी, उसको भी बनाया है। ठीक है, बात समझ में आ रही है, क्लियर है, क्लियर है। तो दोस्तों ये प्रतिमा जो है ये 42 इंच ऊंची है, स्टैचू स्टैंड टॉल, ये जो है 42 इंच ऊंची है। ठीक है, क्लियर है। चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया। जापान की कैपिटल टोक्यो है, येन करेंसी है। फूमियो किशिदा यहाँ के प्राइम मिनिस्टर है। यहीं जी सेवन समिट हुआ है। अगला वाला जी सेवन समिट वो इटली में होगा। अगला वाला जी सेवन समिट जो है वो इटली में होगा। दोस्तों भारत में सरकारी बैंकों ने जो है एक बहुत बढ़िया माइलस्टोन पार किया है। उसने जो है दोस्तों सारे सरकारी बैंकों का जो प्रॉफिट है वो एक लाख करोड़ के स्तर को, मार्क को पार कर गया है। तो दोस्तों किस सरकारी बैंक ने प्रतिशत के संदर्भ में सबसे अधिक नेट प्रॉफिट ग्रोथ किया है? तो दोस्तों कभी जो 27 सरकारी बैंक थे, निर्मला सीतारमन कहती हैं जब 27 सरकारी बैंक थे तो सब लॉस में रहते थे, आज जो है 12 बचे हैं तो सब प्रॉफिट में रहते हैं। तो भय बिन होत न प्रीति, वो कहती हैं डर के बिना जो है ये लोग सुधरे नहीं हैं। इन लोग को सुधारने के लिए मिशन इंद्रधनुष चलाया गया, मर्जर किए गए, इनको कैपिटलाइजेशन किया गया, ये सब चीज किया गया। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है। चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया। तो सरकारी बैंकों ने दोस्तों जो है एक लाख करोड़ का आंकड़ा पार किया है। Bank of Maharashtra, bank of Maharashtra ने दोस्तों सबसे ज्यादा प्रॉफिट अर्न किया है परसेंटेज ग्रोथ के मामले में। तो मतलब जितना प्रॉफिट में ग्रोथ, भाई किसी का कोई बहुत ज़्यादा ब्रांच है उसकी हो सकती है बहुत ज़्यादा प्रॉफिट हो, दो लाख का प्रॉफिट हो मान लो एग्जाम्पल किसी का, लेकिन बीस रुपए का प्रॉफिट हो, अगर उसने चालीस रुपए कर दिया तो वो दो लाख रुपए वाला दो लाख दस हजार रुपये गया और बीस रुपए वाला चालीस रुपए पे गया, तो ग्रोथ तो परसेंटेज में उसी की मानी जाएगी ना कि उसने बहुत अच्छा ग्रोथ किया। तो बैंक ऑफ महाराष्ट्र ने दोस्तों बहुत अच्छा प्रॉफिट में ग्रोथ किया है, ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है। चलिए, तो एक लाख करोड़ के आंकड़े को पार करना यह भी बहुत अच्छा है। एक लाख सत्तासी हजार करोड़ के आंकड़े को जीएसटी ने पार किया और बारह लाख करोड़ के आंकड़े को दोस्तों जो है वो यूपीआई ने पार किया, ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है। जितेश कह रहे हैं सर मतलब ये प्राइवेट नहीं होंगे ना, अब हम सेफ हो जाएंगे ना। हाँ भैया सेफ हो जाओगे, जब अच्छा काम करेंगे तो सेफ होंगे ही। नहीं, अब इनको भी पता चल गया है ना, यूपीआई के आने से बैंक प्रॉफिट में आने लगे हैं। अब यूपीआई के आने से दस रुपए जो है कि तुमने जनरल स्टोर को दिया कि दस रुपए इन्होंने चार्ज काटा, पता ही नहीं चलता है। अब धीरे से चार्ज काट लेते हैं, प्रॉफिट में आ जाते हैं सब। भाई सैंतालीस करोड़ कस्टमर एसबीआई के पास है, दस रुपए भी चार्ज काटेगा तो चार सौ सत्तर करोड़ रुपए उसके पॉकेट में आएंगे। तुम लोग के एटीएम का खाली जो है कितना चार्ज काट लेते हैं साल भर का, एक एक आदमी से। बात समझ में आ रही है, क्लियर? तो दोस्तों याद रखिएगा, ओके क्लियर है। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। <clears throat> तो कुल जिसमें एसबीआई का जो हिस्सा था दोस्तों वो कुल कमाई का आधा हिस्सा एसबीआई का था। तो वैसे भी कुल बैंक के जितनी जो है कि होती है कस्टमर, उतना अकेले एसबीआई का होता है। कुल बैंकों की कितनी मिला के दोस्तों जो है डिपॉजिट है उतना अकेले एसबीआई का है। ब्रांचेज जितनी सबकी मिला के, जितनी सबसे ज़्यादा सब लोग मिल के वैकेंसी देते उतनी एसबीआई अकेले दे देता है, है कि नहीं? क्लियर है, बात समझ में आ रही है? तो दोस्तों जो है यहाँ पे देखा जाए तो 2017-18 में पचासी हजार करोड़ रुपए का शुद्ध घाटा हुआ था। देखिए यहाँ पे जब 27 सरकारी बैंक थे तो दोस्तों जो है लॉस हुआ था पचासी हजार करोड़ का, नेट प्रॉफिट नहीं लिखा है, नेट लॉस। 27 सरकारी बैंक थे तो नेट लॉस हुआ था पचासी हजार करोड़ का, और आज पचासी हजार करोड़ से ज्यादा का नेट प्रॉफिट हो गया है सरकारी बैंक का। ये परिवर्तन आया है 2017 में। ये तो निर्मला सीतारमन यही बोलेंगी ना कि देखिए 27 सरकारी बैंक थे वो सब लॉस में चल रहे थे, उन सबको मर्ज कर दिए, अब जो है देखिए कितना बढ़िया प्रॉफिट हो रहा है, पूरी बैंकिंग सेक्टर ही बदल गया, पूरा पल भर में हालात बदल गए, सब बदल गए। एक लाख चार हजार छह सौ उनचास करोड़ रुपए तो दोस्तों अभी जो है Guinness book of world record में गुजरात टाइटन जब आईपीएल फाइनल में पहुंचा था तो दोस्तों जो है एक लाख एक हजार लोग गुजरात नरेंद्र मोदी स्टेडियम में पहुंचे थे, Guinness book of world record में आता। अब इस बार देखना है कि दोस्तों नरेंद्र मोदी स्टेडियम में कितने लोग पहुंचते हैं फाइनल में। 28 मई को ही तो फाइनल है शायद। 28 मई को नई वाली पार्लियामेंट का भी उद्घाटन है। 28 मई को सावरकर जी का बर्थडे भी मनाया जाएगा महाराष्ट्र में। और वीर सावरकर के बर्थडे पे ही जानबूझ के मोदी जी जो है नए वाले पार्लियामेंट का उद्घाटन करें, उनकी सोची समझी चाल है। दोस्तों जो है यहाँ पे वर्ल्ड फूड इंडिया 2023 के लिए first inter ministerial committee meeting की बैठक किस शहर में आयोजित की गई? तो दोस्तों ये जो है नई दिल्ली में की गई। दोस्तों वर्ल्ड फूड ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर जो है वो है आपका रोम इटली में, और फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ने 2023 को बाजरे का वर्ष मनाने का फैसला किया है पूरी दुनिया में। ठीक है, क्लियर है। नई दिल्ली में वर्ल्ड फूड इंडिया की दोस्तों जो है मीटिंग हुई है। ठीक है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। तो दोस्तों जो है भारत की जो पोजीशन क्या है वो ग्लोबल लीडर है in the production of millets. Millets का सबसे बड़ा प्रोडक्शन, सबसे बड़ा उत्पादक कौन है दोस्तों? वो भारत है, जिसका ये वर्ष मनाया जा रहा है। 12.5 मिलियन हेक्टेयर जो है दोस्तों जो है बाजरे की जो है कि शेयर है दोस्तों भारत का। ठीक है, क्लियर है। विश्व के कुल उत्पादन में 15% से अधिक की हिस्सेदारी अकेले मोटे अनाज में बाजरे वाले जो है फसलों में दोस्तों भारत की है। बात समझ में आ रही? 15%, 12.5 मिलियन हेक्टेयर क्षेत्रफल। ठीक है, क्लियर है। चलिए बहुत बढ़िया, ये बात याद रखिएगा। लास्ट के दो लाइन दोस्तों याद रखिएगा, क्योंकि ये बाजरे का वर्ष है, कभी बाजरे पे स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आ सकता है, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आ सकता है, तो ये लास्ट लाइन जो है आपको याद रखना है। बाजरे का महोत्सव आगरे में मनाया गया, यूपी सबसे बड़ा प्रोड्यूस करता है आगरा, उसमें सबसे ज्यादा प्रोड्यूस करता है। और दोस्तों जो है आ, बाजरा महोत्सव भी आगरा में मनाया गया। श्री अन्ना योजना चलाते हैं बाजरे के लिए, जो योजना भारत में चलाई जा रही है इस साल, वो श्री अन्ना योजना चलाई जा रही है। ठीक है, ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है? क्या बात है, आज डीआरएस डीआरएक्स वैभव सखारे भी आए हैं, क्या बात है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। शादी के बाद खूब घूम रहे हो तुम, नौकरी लग गई भाई, नौकरी आ जाती है फिर शादी हो जाती है, फिर जीवन ही बदल जाता है एकदम। नहीं, केंद्र सरकार एक केंद्रीय योजना के तहत सहकारी क्षेत्र में कितने नए किसान उत्पादक संगठन स्थापित करेगी? Union government to set up how many farmer producer organisation will be established in the cooperative sector under a central scheme. तो दोस्त बताओ वैभव, तुमने कोई फॉर्म वॉर्म भरा है क्या? वैभव तुमने कोई फॉर्म वॉर्म भरा है?
तो दोस्तों यहाँ पे जो है 1100 जो दोस्तों जो है फार्मर प्रोड्यूसर जो है ऑर्गेनाइजेशन, फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन का फुल फॉर्म भी आता है, एफपीओ का फुल फॉर्म भी आता है दोस्तों, ठीक है, क्लियर है। चलिए याद रखिएगा, ओके। तो कोऑपरेशन मिनिस्ट्री तो मैंने पूछी थी कि पहला कोऑपरेशन मिनिस्ट्री जुलाई 2021 में कौन बना था, ये क्वेश्चन इसी साल एग्जाम में है। जुलाई 2021 में ये पहली मिनिस्ट्री बनी पहली बार, और इसका मंत्री अमित शाह जी को बनाया गया। लेकिन कल सब लोग ने कमेंट में राजनाथ सिंह जी लिखा था, और एक लोग गलती करते हैं तो दूसरा भी उसी कॉपी पेस्ट मार देता है। नैन्सी ने भी जो है लिख दिया। बात समझ में आ रही है, क्लियर है। वैभव कह रहे सर आरबीआई ग्रेड बी के लिए आए हैं सर, आपकी शरण में ऑफलाइन देखता था, आज ऑनलाइन करूंगा। वाह रे वैभव वाह। RBI grade B, RBI grade B का मैं अनअकैडमी पे भी जो है क्लास शुरू करने वाला हूँ, एकदम स्पेशल क्लास शुरू करने वाला हूँ। और बेस्ट 200 भी मैं आज शाम से 7 बजे से यूट्यूब पे शुरू करने वाला हूँ, ठीक है। बात समझ में आ रही है, क्या बात है, बहुत बढ़िया। <clears throat> तो भाई सरकारी नौकरी लगने के बाद भी ये सब चैन से बैठने वाले लोग नहीं, जैसे शिवानी की सरकारी नौकरी लग चुकी है, वैभव की लग चुकी है, लेकिन ये एसबीआई में है शिवानी। वैभव तुम किस बैंक में हो? और इसके बाद भी ये सब देखो तुम लोगों की सीट खाने के चक्कर में लगे हुए हैं, ये सब जो है हार मानने वाले नहीं है। ये सबको सिखा दिए हमने, जिंदगी ना मिलेगी दोबारा, नहीं, हमेशा जो है आगे बढ़ने के बारे में सोचते रहो। Never be satisfied in your life, never be satisfied in your life. दोस्तों कौन सा शहर Logisem the national logistic management seminar का होस्ट को, को जो है होस्ट करता है? तो दोस्तों ये न्यू दिल्ली होस्ट करता है। कौन होस्ट करता है? न्यू दिल्ली होस्ट करता है, ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों निम्नलिखित में से कौन सा देश 2025 को जो है अपना जो है विशेष पर्यटन वर्ष के रूप में मनाने जा रहा है? तो ये दोस्तों नेपाल मनाने जा रहा है, स्पेशल टूरिज्म ईयर नेपाल मनाने जा रहा है। नेपाल की कैपिटल काठमांडू है और दोस्तों सार्क का मुख्यालय भी यहाँ पे है। रामचंद्र पौडेल यहाँ के नए राष्ट्रपति बने हैं दोस्तों, और पुष्प कमल दहल प्रचंड दोस्तों यहाँ के नए प्रधानमंत्री बने हैं, ठीक है, क्लियर है। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों भारत किस वर्ष क्वाड लीडर समिट की मेजबानी करेगा? दोस्तों जब जी सेवन समिट की जो है मीटिंग करने के लिए ये लोग जापान गए तो दोस्तों जो है वहां पे क्वाड की मीटिंग भी कर ली। क्वाड दोस्तों 2007 में आया था, ये क्वेश्चन इसी साल एग्जाम में पूछा गया है। क्वाड दोस्तों 2007 में आया था, ओके। और दोस्तों शिंजो आबे जी और डॉक्टर मनमोहन सिंह और जो इन लोगों ने शुरू किया था। और दोस्तों क्वाड में जो है इंडिया है, अमेरिका है, जापान है, ये लोग मिलके मालाबार एक्सरसाइज भी करते थे। अब ऑस्ट्रेलिया भी ऐड हो गया मालाबार एक्सरसाइज में। तो ये क्वाड मतलब ये चार देश हैं चाइना को घेरने के लिए बनाए गए हैं। और दोस्तों इसी में अभी ऑस्ट्रेलिया भी गए मोदी जी, जापान भी गए, अमेरिका भी जाएंगे। तो ये क्वाड जो है की यात्रा पे जो है निकले हुए हैं। अभी अमेरिका खैर अगले महीने जाएंगे। तो खैर दोस्तों क्वाड जो है ये कब आया ये भी पूछा जाता है, कौन है इसमें ये भी पूछा जाता है, ठीक है। क्वाड की मीटिंग इस बार पहली बार ऑस्ट्रेलिया में हो रही है, ये भी याद रखिएगा। पहली बार ऑस्ट्रेलिया होस्ट कर, होस्ट करने जा रहा है। शायद मालाबार को भी पहली बार ऑस्ट्रेलिया होस्ट करने जा रहा है। मालाबार को पहली बार ऑस्ट्रेलिया होस्ट करने जा रहा है। मालाबार एक्सरसाइज ये जो क्वाड में ही होती है, क्वाड देशों के बीच में। पहले केवल भारत अमेरिका के बीच में होती थी, फिर जो है जापान ऐड हुआ, फिर अब ऑस्ट्रेलिया भी ऐड हो गया, ठीक है, क्लियर है। क्वाड की तरह एक और ग्रुप है दोस्तों I two U two group, जिसमें दो आई मतलब इंडिया इजराइल और दो यू का मतलब यूएसए और यूएई है दोस्तों। इसमें जो है सांप और नेवले वाले दो देश हैं, इजराइल और यूएई, इन दोनों की दोस्ती करा दी भारत और अमेरिका ने मिलकर, ठीक है। तो दोस्तों जो है 2024 में इंडिया होस्ट करेगा इसको, 2024 में इंडिया होस्ट करेगा। 2023 में दोस्तों इंडिया क्या क्या होस्ट कर रहा है, ओडीआई वर्ल्ड कप 50 ओवर वाला, FIH hockey world cup, SCO कर रहा है, जी ट्वेंटी को होस्ट कर रहा है, और दोस्तों जो है महिला बॉक्सिंग वर्ल्ड कप को होस्ट कर रहा है। बहुत सारी चीज़ों को इस बार होस्ट कर रहा है इंडिया, ठीक है। अगले साल दोस्तों क्वाड को होस्ट करेगा, ओके। दोस्तों रुपे नेटवर्क पर एसबीआई कार्ड लॉन्च करने के लिए किस कंपनी ने एसबीआई कार्ड और एनपीसीआई के साथ टाई अप किया? क्रेडिट कार्ड के लिए एसबीआई कार्ड के साथ टाई अप किया, जिसका हेडक्वार्टर गुड़गांव में है। और दोस्तों रुपे के लिए एनपीसीआई के साथ टाई अप किया। अभी कल हम लोग रुपे के बारे में पढ़ रहे थे कि सीवीवी के बिना वाला कार्ड दोस्तों पेमेंट सिस्टम ये लेके आया है, टोकनाइजेशन वाला। दोस्तों अगर बात करें तो ये जो है जो है यहाँ पे लिखा भी हुआ है आंसर कि पेटीएम ने दोस्तों जो है एसबीआई कार्ड के साथ मिलकर के, रुपए के साथ मिलकर के एक क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है, ठीक है। बात समझ में आ रही है। चलिए, एनपीसीआई को दोस्तों आरबीआई ने शुरू किया था आईबीए के साथ मिलकर के सन 2008 में। विश्व मोहन महापात्रा चेयरमैन है और दिलीप आसबे सीईओ है। और सारे डिजिटल पेमेंट रिवॉल्यूशन एनपीसीआई के द्वारा ही किए जाते हैं, चाहे यूपीआई हो, चाहे रुपे हो, चेक ट्रंकेशन सिस्टम हो या फिर आईएमपीएस हो। जितने भी डिजिटल रिवॉल्यूशन 2008 के बाद के, चाहे वो एटीएम से किसी भी एटीएम से जाके पैसे निकाल लेते हो या फास्टैग टोल कलेक्शन, सब एनपीसीआई के द्वारा ही किया जाता है। बैंक ऑफ बड़ौदा ने दोस्तों इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी लॉन्च करी है और एन ए, जो है दोस्तों इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी लॉन्च करने वाला पहला बैंक एचडीएफसी बैंक था। फिर केनरा ने भी किया है, फेडरल ने भी किया, बहुत सारे बैंक अब करेंगे क्योंकि इसी का जमाना आ गया है। एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक ने रुपे क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया दोस्तों। आरबीआई और बीआईएस ने, ये बहुत इंपॉर्टेंट मार्क कीजिएगा, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाला है। आरबीआई ग्रेड बी में ये क्वेश्चन आएगा। आरबीआई और बीआईएस जिसका हेडक्वार्टर बेसल स्विट्जरलैंड में है, इन दोनों ने मिलकर के जी ट्वेंटी टेक स्प्रिंट को लॉन्च किया है। और जी ट्वेंटी से रिलेटेड एक और क्वेश्चन आपके आरबीआई ग्रेड बी में आएगा और किसी में भी आ सकता है। फाइनेंस मिनिस्टर और आरबीआई के गवर्नर, सेंट्रल बैंक के गवर्नरों की मीटिंग और डिप्टी गवर्नर्स की मीटिंग जी ट्वेंटी में कहां पर हुई? तो दोस्तों ये जो भी मीटिंग हो रही है वो बेंगलोर में हो रही है, तो ये बात भी याद रखिएगा, ठीक है। एयरटेल पेमेंट बैंक ने दोस्तों आधार का फेस ऑथेंटिकेशन वाला आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम शुरू किया है। ये एईपीएस के फुल फॉर्म भी आता है और ये भी एनपीसीआई के द्वारा सुविधा दी जाती है। एचडीएफसी बैंक ने दोस्तों जो है एचडीएफसी बैंक स्मार्ट साथी शुरू किया है। स्मार्ट सारथी जितने भी बिजनेस करस्पॉन्डेंट हैं, बैंक मित्र हैं, उनको मदद पहुंचाने के लिए इसने किया है, ठीक है दोस्तों। यूको बैंक के हेड जो है बने हैं जो है कौन, अश्विनी कुमार, और के सत्यनारायण राजू केनरा बैंक के हेड बने, ठीक है। Sanjay Agarwal AU small finance bank के बने हैं। बैंकर ऑफ द ईयर का अवार्ड शशिधर जगदीशन को मिला है। बैंक ऑफ द ईयर का अवार्ड केनरा बैंक को मिला है दोस्तों। गवर्नर ऑफ द ईयर का अवार्ड 2015 के बाद किसी इंडियन को मिला है, रघुराम राजन के बाद मिला है शक्तिकांत दास जी को। दोस्तों भारत और इंडोनेशिया द्विपक्षीय अभ्यास समुद्र शक्ति का कौन सा एडिशन साउथ चाइना सी में हुआ है? तो दोस्तों ये जो है चौथा जो है साउथ चाइना सी में हुआ है, चौथा एडिशन, ठीक है, क्लियर है, फोर्थ एडिशन हुआ है, ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है, चलो बहुत वेरी गुड। लेकिन वैभव मालूम है तुम्हारी शादी में जो है हमको बसंत बहुत चिढ़ाया। बसंत कह रहे सर आपको जो है इनविटेशन नहीं भेजे जो है वैभव भैया, हमको तो इनविटेशन भेजे। हम कहे हाँ यार हमको तो इनविटेशन नहीं भेजा, हम कहे लेकिन हम बधाई दे देंगे। तो दोस्तों जो है यहाँ पे जो है ये इंडोनेशिया और इंडिया के बीच में हुआ है। दोस्तों अभी जो है हम लोगों ने ये सारे तो एक्सरसाइजेज अभी पढ़े ही कि कौन कौन से एक्सरसाइज जो है अभी इन दोनों के बीच में हुए हैं, अभी आज ही के सेशन में पढ़े हैं। दोस्तों इटालियन ओपन का वीमेन सिंगल खिताब किसने जीता है? तो दोस्तों जो है ये एलेना रेबकीना ने जीता है। किसने जीता है? एलेना रेबकीना ने जीता वीमेन सिंगल का खिताब, ठीक है, क्लियर है, चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों जापान के योकोहामा में महिलाओं की लंबी कूद में दोस्तों गोल्डन ग्रैंपी एथलेटिक्स मीट में ब्रॉन्ज मेडल किसने जीता है? जापान के योकोहामा में दोस्तों जो है ब्रॉन्ज मेडल जीता है लॉन्ग जंप में। तो लॉन्ग जंप में शैली सिंह ने जीता है। आपसे क्वेश्चन आ सकता है कि शैली सिंह कौन सा गेम खेलती हैं। जब भी आपके बैंक वैंक में क्वेश्चन आते हैं या फिर एसएससी में क्वेश्चन आते हैं छोटे मोटे एग्जाम में, तो ये पूछ लेता है ये किस खेल से संबंधित हैं, किस खेल से संबंधित हैं। ठीक है, बात समझ में आ रही है? तुम बसंत से बोले बोलो और बसंत ने सबका मजाक उड़ाया खाली। अरे आपको नहीं बुलाया, हमको तो बुलाया है। दोस्तों विराट कोहली 11,864 रन के बाद टी ट्वेंटी क्रिकेट में 11,000 रन बनाने वाले दूसरे बल्लेबाज कौन बन गए? तो विराट कोहली के बाद रोहित शर्मा भी दोस्तों 11,000 रन बन। विराट कोहली भाई साहब सात शतक लगाया, भाई साहब सात शतक बीच भी बेचारे की टीम जो है नहीं पहुंच पाई। ठीक है, तो सबसे ज्यादा जो है टी ट्वेंटी में जो है चौदह हजार पांच सौ बासठ रन वो क्रिस गेल के हैं। अरे ये लोग इतना समय खेले हैं, शोएब मलिक भी बहुत समय खेले हैं, किरण पोलार्ड भी बहुत समय खेले, अब ये लोग रिटायर हो गए, अब जो भी समय है वो इन्हीं का है, विराट कोहली का। ठीक है, क्लियर है? चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। सातवें बल्लेबाज बन गए रोहित शर्मा। दोस्तों नेशनल इंडेंजर्ड स्पीसीज डे किस दिन मनाया जाता है? तो ये दोस्तों जो है मई के तीसरे फ्राइडे को मनाया जाता है। मई का जो थर्ड फ्राइडे है दोस्तों वो 19 मई को आया था, जब इंडेंजर्ड स्पीसीज डे मनाया जाता है। दोस्तों आप बताइए कि इंडेंजर्ड स्पीसीज की जो है दोस्तों सबमिट हुई थी, ये दोस्तों जो है सीओपी 15 शायद हुई थी, ये कहां पर हुई थी, ये कहां पर हुई थी, ये आपको बताना है। ये आपका होमवर्क क्वेश्चन है। अच्छा, आप लोग सोचते हो कि होमवर्क क्वेश्चन का जवाब कहां मिलता है? ऑफलाइन कमेंट में मिलता है दोस्तों। ऑफ जितने भी आपके होमवर्क क्वेश्चन है उसके जवाब हमारे ही चैंपियंस दे देते हैं। ठीक है, बात समझ में आ रही है? चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों किस बैंक ने सरकारी बैंकों के बीच सबसे हाईएस्ट नेट प्रॉफिट ग्रोथ जो है देखा है? तो वो बैंक ऑफ महाराष्ट्र ने देखा है। बैंक ऑफ महाराष्ट्र के हेड हैं ए एस राजीव और बैंक ऑफ महाराष्ट्र का जो हेडक्वार्टर है वो पुणे में है दोस्तों। श्रीनगर में झेलम राजबाग रिवर फ्रंट परियोजना का उद्घाटन किसने किया? दोस्तों अभी जो है श्रीनगर में जी ट्वेंटी की मीटिंग हुई संगीनों के साए में, बहुत भुट्टो को परेशानी हुआ, पाकिस्तान बेचारा बहुत रोना रोया, कश्मीरी खुश थे क्योंकि टूरिस्ट वहां दुनिया भर के आए, जी ट्वेंटी की मीटिंग हुई, एक लेह लद्दाख में भी हो चुकी है, एक वहां पे भी हो चुकी है। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है? तो दोस्तों राजबाग रिवर फ्रंट परियोजना जो है दोस्तों यहाँ पे जो है मनोज सिन्हा जी, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। श्रीनगर को दोस्तों मेजर एयरपोर्ट का दर्जा भी मिला है। यूनेस्को ने श्रीनगर को city of handicraft and folk art भी चुना है और श्रीनगर में एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन भी है दोस्तों, इंदिरा गांधी ट्यूलिप गार्डन।
और श्रीनगर में डल झील तो है ही, आप जानते ही हैं। श्रीनगर को यूनेस्को ने सिटी ऑफ हैंडीक्राफ्ट और फोक आर्ट जय, जयपुर के बाद चुना है, जयपुर भी है। दोस्तों वर्ल्ड इकोनॉमिक और सिचुएशन प्रोस्पेक्ट रिपोर्ट कौन जारी करता है, कौन सी रिपोर्ट कौन जारी करता है, ये क्वेश्चन भी आता है आपके एग्जाम में। जैसे कि अभी एक पिछले साल क्वेश्चन आया था, ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट कौन जारी करता है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जारी करता है, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है। फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट आरबीआई जारी करता है, ऐसे क्वेश्चन आते हैं आपके एग्जाम में। तो ये यूनाइटेड नेशन दोस्तों इसने जारी किया है वर्ल्ड इकोनॉमिक सिचुएशन और प्रोस्पेक्ट रिपोर्ट। इस रिपोर्ट में दोस्तों जो इन्होंने कहा है कि जो दुनिया की जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो 2.3% की ग्रोथ से दोस्तों जो है बढ़ने की उम्मीद है 2023 में और 2.5% 2024 में। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है। विकास दर अभी भी 3.1% की महामारी से पहले के औसत विकास दर से काफी नीचे है। तो दोस्तों प्री पेंडेमिक कोविड के पहले 3.1% से चल रही थी ग्रोथ दुनिया की, और अब दोस्तों बहुत नीचे आ गई है। दोस्तों भारत में अंतर्राष्ट्रीय डेबिट और क्रेडिट कार्ड लेन देन के लिए टीसीएस नियमों में नई छूट क्या है? तो दोस्तों जो है आपको टीसीएस का फुल फॉर्म बताना है। चलिए टीसीएस का भी फुल फॉर्म बताइएगा और टीडीएस का भी फुल फॉर्म बताइएगा, क्योंकि अभी महिला सम्मान बचत पत्र जो 2 लाख की योजना आई है बजट में, उसमें बोला गया चालीस हजार रुपए तक की इंटरेस्ट, इंटरेस्ट जो इनकम है उसको टीडीएस से जो है उसको रिबेट दे दिया जाएगा, टीडीएस उसका नहीं कटेगा। तो दोस्तों जो है यहाँ पे एग्जेम्पशन यहाँ पे टीसीएस से दिया जा रहा है 7 लाख रुपए तक की जो है ट्रांजैक्शन पर। तो इंटरनेशनल डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड पर लोन पर दोस्तों 7 लाख रुपए तक के ट्रांजैक्शन पर छूट दिया गया है टीसीएस का दोस्तों। ठीक है, क्लियर है। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। 7 लाख रुपए तक अंतर्राष्ट्रीय लेन देन करने वाले व्यक्तियों को 20% टीसीएस लेवाई से छूट दी जाएगी, टीसीएस लेवाई से दोस्तों छूट दी जाएगी। तो दोस्तों ताबड़तोड़ तरीके से हम लोग ने ठीक 8 बजे करंट अफेयर को कंप्लीट कर लिया, क्योंकि एडिटोरियल का समय हो जाता है 8 बजे। तो दोस्तों सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाइए, लाइक करिए, शेयर करिए। ताबड़तोड़ तरीके से हम लोग करंट अफेयर रोज सुबह पढ़ते हैं दोस्तों, तो मजा आ गया आप लोगों के साथ करंट अफेयर का सेशन करके। शाम को 7 बजे बेस्ट 200 में सब लोग टाइम पे पहुंच जाएगा, क्योंकि भैया मुझे आज आप लोग की उपस्थिति चाहिए 7 बजे वाले बेस्ट 200 क्लास में। आज 7 बजे इस चैनल पे शुरू हो रहा है मई, और 9 बजे तो चल ही रहा है अप्रैल वहां पे दोस्तों आपके wifistudy Live स्टेट पे। शाम को 4 बजे भी दोस्तों जो है अपनी जीएस की क्लास शुरू हो चुकी है, जो ईपीएफओ की तैयारी करे वो वहां पे भी आ सकते हैं शाम को 4 बजे wifistudy Live state exam पे। ठीक है, क्लियर है। तो दोस्तों लाइक करिएगा सब लोग, और आज जो है और शेयर भी करिएगा। कोई 2 बार लाइक कर दिया है, देखिए लाइक को डार्क करना है, लाइट नहीं करना है, तो डार्क कलर में, हाँ बिल्कुल डार्क कलर में लाइव चैट क्रॉस करिए और डार्क कलर में कर दीजिए। ठीक है, टेलीग्राम पे आपको GA by Piyush sir Telegram पे आपको पीडीएफ मिल जाएगा, मेरे सारे लेक्चर्स के लिंक भी आपको वहां मिल जाते हैं और wifistudy Live टेलीग्राम पर भी मिल जाते हैं, ठीक है, क्लियर है। चलिए, थैंक यू सो मच, शुक्रिया, धन्यवाद, बाय बाय, टेक केयर। अपने पापा का ख्याल रखिए, उनको प्यार दीजिए, उनको जो है हक कीजिए, बहुत उनको आपके प्यार की ज़रूरत है, वो अपना प्यार नहीं बता पाते। माँ बोल देती है आई लव यू, जो है आपको जो है प्यार दुलार कर देती, पिता जो है थोड़ा हिचकता है, तो उनको जाके आज जो है हक कीजिए, प्यार कीजिए। थोड़ा सा आपके अंदर भी शर्म होगी, आपके वो भी हिचक होगा, उस हिचक को तोड़िए, ठीक है। और दोस्तों बस इसी जो है अच्छी आदत के साथ जो है विदा लेते हैं। थैंक यू सो मच, शुक्रिया, धन्यवाद, bye bye, take care, love you all, God bless you all.